शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।
लेकिन प्रशासन को हमें भी सहयोग करना है ताकि कोरोना का इतना बड़ा संकट जो है हमें हमारे पास से दूर करना है, संकट को मिटाना है, इसलिए हमें भी थोड़ा सहयोग करना है। ये भी बात लोगों की थोड़ी बहुत समझनी चाहिए, हमारा भी सहयोग उतना ही जरूरी है प्रशासन को।
बिल्कुल आपने सही बात पर फरमाया है, क्योंकि कोरोना वायरस ये आज से पहले यानी 21 मार्च से पहले आज तक ये वर्ड किसी ने सुना ही नहीं था कि कोरोना वायरस में, हाँ बाकी प्लेग है और भी कई ऐसे जो थे महामारी जो आई थी, ये पहली आपदा नहीं है इस प्रकार की हिंदुस्तान पे आने वाली।
पासवर्ड याद रखो 9
ऐसी इससे पहले कई ऐसी महामारी आई है, उससे भी लोग बच चुके हैं और लोगों ने वैक्सीन भी निकाला था।
बोला था मैंने।
मगर Corona virus एक ऐसा वायरस जो चीन के वुहान से आया था और इतने बड़े पैमाने पे आया था, हमारे भारत वर्ष में काफी लेट आया।
9 HF।
उससे पहले यूरोप हो, अमेरिका हो, चाइना के कई ऐसे क्षेत्र है जहां पे ये सबसे पहले दस्तक दी और अब तक के लाखों लोगों की मौत भी हो चुकी है। अब आपका ये जो मानना था कि जिला प्रशासन क्या कर रही है, क्वारंटाइन किए गए लोगों को सुविधा दे रही है या नहीं, इस बारे में मैं क्षितिजा जी आपसे यही बताना चाहता हूं कि nagpur का जिला प्रशासन बेहतरीन से बेहतरीन कामकाज कर रहा है, मनपा प्रशासन भी बेहतरीन काम कर रहा है। और जहां डिवीजन की बात है, डिवीजन जो ऑफिस है यानी विभागीय कार्यालय जिसको कहते हैं, संजीव कुमार जी की मैं जिक्र करूंगा, और जिलाधिकारी जिलाधीश जो है रविंद्र ठाकरे हो या फिर मनपा के आयुक्त तुकाराम मुंडे हो, ये जो लोग हैं इतने संगठित होके बेहतरीन काम कर रहे, जिसके चलते nagpur में कोरोना एक बहुत बड़े पैमाने पे अपने पांव पसार रहा था, उनके पांव को वही
वही इमरान वही कोई कर मीटिंग में।
मैसेज भेजना ना इमरान।
रोकथाम करने का काम बखूबी के साथ यदि किसी ने किया है तो nagpur के जिलाधीश रविंद्र ठाकरे, मनपा के आयुक्त तुकाराम मुंडे, विभागीय कार्यालय के जो आयुक्त है संजीव कुमार, और साथ साथ जितने डॉक्टर्स नर्सेस की टीम और जो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी है, उन्होंने जद्दोजहद किया है और दिल की जान की बाजी लगाते हुए कोरोना के हर पेशेंट के सामने जाके उनकी सेवाएं बतौर दे रहे हैं।
दो। हाँ, आपको पता चल जाएगा।
अब क्षितिजा जी, मैं ये कहना चाहता हूं कि अपने हाथों की पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं होती, लेकिन जड़ तो एक होती है। कहने का तात्पर्य यह है कि लोगों के स्वाद अलग अलग है, खाना एक है, हमें खाना है, आज स्वाद नहीं देखना है, क्योंकि हम लोगों की ये मंशा है कि आप जल्द से जल्द इस कोरोना क्वारंटाइन से बाहर निकले, अपनी जांच अच्छी लाए, क्योंकि ये कोई एक ऐसा मुद्दा नहीं है कि जिसके चलते हमें हर्ट होना पड़े।
क्या क्वेश्चन?
ये गर्व की बात है कि यदि हमें कुछ होता है तो इसका जो प्रादुर्भाव जो है वो किसी अन्य अपने परिजनों को हो या मित्र परिवार को हो, वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम समाज में रहते हैं। और कोरोना वायरस एक ऐसा जानलेवा वायरस जो दस्तक जब देता है तो वो किसी जात, धर्म, पंथ, रंग रूप को नहीं देखता, वो देता है दस्तक तो बड़ी जोर से दस्तक देता है। ऐसे समय में हमें बड़े जोर शोर से, पुरजोर से उसका कड़ा मुकाबला करना चाहिए। इसलिए हमें सैनिटाइजिंग करना होगा, हमें मास्क लगाना होगा। इस प्रकार के कई ऐसे बातें मनपा प्रशासन जिलाधीश के ओर से दिया जा रहा है और जिलाधीश प्रशासन अच्छा काम इसलिए कर रही है क्योंकि तो सर मैं ये जानना चाहूंगा कि अमरावती का अभी क्या स्टेटस है, अमरावती में अब तक के कितने लोगों की मृत्यु हुई है, कितने पॉजिटिव आए हैं, कितने निगेटिव आए हैं और वहां के डॉक्टर्स की टीम किस प्रकार से कामकाज कर रही है, क्या कहना चाहोगे
डॉक्टर्स की टीम यहाँ पे काम कर रही है, काफी अच्छे से काम कर रही है। यहाँ पे पहला पेशेंट जो आया था, एक हमारे यहाँ सबसे अच्छी बात रही कोरोना पॉजिटिव कम मिलने के कारण ये कि हमारे यहाँ जो सबसे पहले प्रयोग किया गया, हमारे यहाँ जो है डेड बॉडी के स्वैब लिए गए, करीब करीब 10 लोगों के डेड बॉडी के स्वैब लिए गए। उसके कारण क्या हुआ कि उनके आसपास के परिसर में जो भी इफेक्टिव थे वो जल्दी मिल गए। बाकी जगह हमने सारे जगह पता किया, nagpur में पता किया, यवतमाल में किया, अकोला में किया, कहीं पे भी डेड बॉडी के सैंपल नहीं किए। बहुत ज्यादा जब इफेक्ट हो गया तो उस समय उसको लाया गया। हमारे यहाँ क्या हुआ कि पहले डेड बॉडी के स्टेप लिए, उसके आसपास के रिश्तेदारों को ले लिया, इसलिए वो कहीं तो भी रोक दिया। सबसे पहले हमारे यहाँ हाथीपुरा का एक एरिया, वहाँ का एक मरीज मिला था, उसके यहाँ से मात्र 5 लोग परिवार के क्वारंटाइन किए और पूरा एरिया अभी तक सेफ है उसमें। उसके बाद में एक भी वहां पर आया नहीं। एक पहला प्रयोग है अमरावती का, कहीं पे भी ऐसे डेड बॉडी के स्वैब नहीं लिए गए। हमारे यहाँ भी बाद में बंद कर दिए गए ICMR की गाइडलाइन के बाद में, लेकिन जो पहले लिए उसके कारण बहुत ज्यादा हम कंट्रोल में, उसके बाद में बंद कर दिए तो ये बाकी तरफ से सब फैलता हुआ आ रहा है।
वही बोल रहे हैं।
अब अलग अलग एरिया में जा रहा है, कोई किसी के संपर्क में आ रहा है और कोई किसी तो और हमारे यहाँ जो, हाँ हमारे यहाँ जो
सर मैं बीच में रोकना चाहूंगा, और एक बात मैं करना चाहूंगा, जैसे अमरावती का राजकमल चौक हो या फिर इरविन चौक हो या हो फिर हमालपुरा, वहां से भी कुछ ऐसी खबरें आ रही थी कि वहां पे भी कुछ संदिग्ध मिलने के कुछ आसार है। ये बातों में कितना तथ्य है, क्या ये बात सही है?
नहीं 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 नहीं, कोई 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 आसार और कहीं संदिग्ध वाली कहीं बात नहीं होती है। जो आता है सामने आता है, संदिग्ध नाम की कहीं चीज नहीं होती। लोग कैरियर्स घूमते हैं, खुद ही अपने आप ठीक हो जाते हैं और ये भी हो जाते हैं। अभी तो गवर्नमेंट की पॉलिसी भी है कि 10 दिन आप रखो और उसको छोड़ दो, यानी वो अपने आप ठीक हो रहे हैं। वो जिसका इम्यूनिटी पावर अच्छा है वो ठीक हो जा रहा है, और जो किसी और कारण से बीमार है वही कहीं जाके किसी की डेथ हो रही है। हमारा मात्र एक, यदि बहुत देखी जाए तो एक अकेला मरीज है जो 12 दिन तक इलाज चलता रहा और 13वें दिन आखिर उसकी मौत हो गई है। बाकी सारे जो लोग आए या तो डेड बॉडी आई है या 1 या 2 घंटे में उसकी मौत आई। इसमें मौत का आंकड़ा इसलिए हमारे यहाँ अमरावती में बढ़ा, नहीं तो हमारे ऐसे देखा जाए तो मौत 1 या 2 ही है यदि वैसे कैलकुलेशन किया जाए। बाकी जगह भी कैलकुलेशन किया जाए तो nagpur में जैसे मौत होने के बाद में उनके स्वैब नहीं लिए गए, नहीं तो वहां का भी आंकड़ा शायद अब तक 100 के ऊपर चल जाता, मुझे लगता है ऐसा।
तो हमारे यहाँ वो सिस्टम रही है अच्छी।
बिल्कुल बिल्कुल
और जहाँ पे भी होता है, एक हमारा बहुत बड़ा जो बाजार पेठ है वो पूरा बंद रखा। बाजार पेठ जो बंद रखा हुआ है, एक्चुअली ये जंक्शन पॉइंट है। जंक्शन पॉइंट बोलने का मतलब क्या है, जहाँ पहली बार कोरोना का संक्रमण हुआ, जहां से फैला, और दूसरी बस्ती, वो मार्केट ऐसा, वहां दोनों का संगम होता है, तो वो मार्केट अभी प्रशासन ने बंद रखा हुआ। उसका छोड़ के अदर जो मार्केट्स है वो करीब करीब खोल दिए। मॉल्स बंद है जहां ज्यादा भीड़ हो सकती है, कॉलेज बंद है, इंस्टीट्यूशन बंद है, उसके बाद में थिएटर्स बंद है, और बड़ी बड़ी शॉप्स जो है जहां बहुत ज्यादा गर्दी होने की संभावना है या मार्केट है जहां पे बहुत ज्यादा भीड़ हो तो वो सारे बंद है। बाकी छुटपुट गली मोहल्ले की दुकानें सारी खुल रही है, कुछ कुछ बर्तन की दुकानें खुली है, कहीं रेडीमेड की दुकानें खुली है, कहीं बर्तन की, लोगों की जरूरतें सारी पूरी हो रही है। जरूरतों में कहीं किसी के रुकावट नहीं है। सुबह 3 घंटे तक रश रहता है, जो आमतौर पर घर से आदमी निकलता है तो सारे कामकाज घर के लेके निकलता है वो, तो गर्दी चलती है 3 बजे और करीब करीब 12 बजे के बाद में धीरे धीरे गर्दी कम हो जाए, 3 बजे होते हुए पूरा लॉकडाउन की स्थिति अमरावती में आ जाती है। लोग भी काफी सहयोग कर रहे हैं। अब कुछ 2% 1% लोग तो सब जगह होंगे, nagpur में होंगे, पूरे विश्व में है, उसका कुछ नहीं कर सकते। जी
बिल्कुल। तो अमरावती से काफी अच्छी खबर बखूबी और बेबाकी के साथ हमारे साथ में शेयर किए थे। अब हम रुक करना चाहेंगे, इस समय हमारे साथ में आलोक मिश्रा जी जुड़ चुके हैं। आलोक जी, ये बताइए कि किस तरह का वहां का माहौल है, क्या आज दिन भर में आपने क्या उनको देखा है, क्या कहना चाहोगे?
पूना की स्थितियां अभी कंट्रोल में है, काफी कुछ कंट्रोल में है पूना की स्थितियां। बाजार जो मेन बाजार है वो तो बंद है, लेकिन जो बाकी के जो गली मोहल्ले में, जैसा कि आपने अमरावती का भी जिक्र किया, उसी प्रकार की स्थितियां यहाँ हैं। और लोग, अब मैं ये कहूँगा कि लोग अब इससे हैबिचुअल हो चुके हैं कि ऐसे ही कोरोना के साथ हमको जीना है और इसी प्रकार हमको जाना है। तो धीरे धीरे स्थितियां सामान्य होती जा रही है पूना में, लेकिन कुछ एरिया जो है, जो रेड जोन में मार्क हुए हुए कुछ एरिया है, हॉटस्पॉट है, वहां की स्थिति में पुलिस काफी अच्छा बंदोबस्त किया हुआ है पुलिस ने, तो वो स्थितियां वहां पे नियंत्रण में है। लेकिन ओवरऑल अगर आप पूना की बात करें तो आज से 8 दिन पहले और आज का पूना, इसमें काफी फर्क है और स्थितियां काफी कंट्रोल में है।
क्या हो रहा है, यानी वहां से मरीज कम मिल रहे हैं, यानी संक्रमित लोग कम हो रहा है, या लोगों का घूमना फिरना, लोग सब जो बोल रहे हैं उसके कारण कंट्रोल हो रहा है?
मरीज कम मिल रहे हैं। हाँ, नहीं, घूमना फिरना तो काफी पूना में पहले भी कंट्रोल में था, लेकिन अब जो है मरीजों की स्थितियां जो बढ़ती जा रही थी, आज का डेटा तो मैंने लिया नहीं है, लेकिन अभी जो कल तक का जो डेटा था उस हिसाब से अगर मैं देखूं तो स्थितियां काफी कंट्रोल में है पूना।
नहीं, बॉम्बे और पूना दो जगह ऐसी है जहां से पलायन लोगों का बहुत हो रहा है, क्योंकि बहुत अभी हम यहाँ पे हाईवे पे खड़े हैं अमरावती में डेली, तो डेली कम से कम 150 से 200 ट्रक में भर के सिर्फ बॉम्बे और पूना से लोग निकलते हैं। तो क्या बॉम्बे और पूना ऐसा खाली हो जाएगा? क्या आगे लगता है आपको सब चल पाएगा बराबर?
मैं इस मुद्दे पे आ ही रहा था चंदू भाई। इसमें जो सबसे बड़ी बात हो रही है कि मैंने कुछ इंडस्ट्रियलिस्ट लोगों से बात की, तो वो लोग काफी घबराए हुए हैं। शटडाउन के बाद में आज लेबर का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम मुंबई पूना में होने जा रहा है और हो रहा है, मुंबई में मैंने कई लोगों से बात की, क्योंकि जो जितने भी जो स्किल्ड लेबर बोलो आप, ये सब लेबर जो है ये मुंबई पुणे में यूपी और बिहार से हैं मैक्सिमम।
यूपी, बिहार, इधर झारखंड।
तो इसके कारण क्या हो रहा है कि अभी जैसे सीएनजी टेस्टिंग स्टेशन बोलो या कुछ इंडस्ट्री से बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में मेरी बात हुई तो उनका वही रोना है कि अब हम लोग क्या करें। जिन लोगों ने अपने लेबर को संभाल लिया है वो ही इसमें जीतेंगे, नहीं तो स्थिति आएंगे।
क्या nagpur से भी कुछ माइग्रेशन हुए हैं आपके जानकारी में?
ये
क्योंकि nagpur भी बहुत बड़ी इंडस्ट्रियल है वहां पे भी, और मैक्सिमम मुझे लगता है लोकल का ही लेबर ज्यादा है nagpur में। बिहार, झारखंड और इसके लेबर है बॉम्बे पूना में ज्यादा है।
नहीं, अगर आप
नहीं, बॉम्बे पूना की अगर हम बात करें, मुंबई पूना में अगर हम कैलकुलेशन करें तो मुंबई में अगर 100 लेबर है तो पूना में 80 है तो nagpur में 10 है, ये रेशियो है।
जी
तो nagpur के लेबर की जहां तक की बात है, मुझे नहीं लगता कि nagpur का लेबर गया होगा, क्योंकि एमपी और यूपी उन लोगों को करीब है तो वहां इतना प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि पूना और मुंबई में रहने का सबसे बड़ा इश्यू है, मुंबई में रहने का इश्यू है। और हम लोगों ने देखा है कि हाईवे से ऑटो में बैठ के लोग जा रहे हैं और जो भी उनको मिलता है उस हिसाब से वो लोग जा रहे हैं।
जी जी,
यही स्थिति पूना की थी। तो पूना और मुंबई, और जैसे ऑटोमोबाइल हब अगर मैं बजाज की बात करूं या फिर मर्सिडीज का फैक्ट्री यहाँ है, महिंद्रा का फैक्ट्री यहाँ है, तो ये सब यूनिट में, और बेसिकली जो कंस्ट्रक्शन यूनिट है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर का यूनिट है, इनको सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है।
धक्का बैठेगा क्योंकि एक्चुअल लेबर के काम है वहां, मशीनों से जहाँ लेबर लगना है लेबर ही लगना है।
हाँ जी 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 जी। तो ये स्थिति
और इसी प्रकार का nagpur की यदि बात करें तो nagpur में भी जेके स्टील जो है, वहां के जो कामगार लोग थे तकरीबन 45 के आसपास थे, वे लोग काफी दिनों से उन्हें पेमेंट वेतन नहीं दिया गया था, उन्हें खान पान की चीजें नहीं दी गई थी, भूखमरी का आलम वहां पे था। ऐसे में जो दिहाड़ी कामगार है जो अपने परिवार का गुजर बसर करने के लिए पश्चिम बंगाल से nagpur आए थे, nagpur के कलमेश्वर में जेके स्टील की एक कंपनी है, वो बंद हो जाने से उनके ऊपर में भूखे मरने की नौबत आ पड़ी थी। ऐसे में वे लोग nagpur में कतई रहना नहीं चाहते थे। जब हम उनसे मिले, हमने जब रिपोर्टिंग की तो उन्होंने चंदू जी यही कहा था कि हम किसी भी सूरत में nagpur में नहीं रहना चाहते, हम अपने देश, अपने गांव यानी पश्चिम बंगाल के हम है, पश्चिम बंगाल के बुधिया के वे लोग रहने वाले थे, हम वहां जाना चाहते हैं। और इसी प्रकार से और वे लोग आखिरकार nagpur के ट्रेन से वे अपने गांव बुधिया में वे गए। कहने का तात्पर्य यह है कि अब nagpur कोई जो कामगार है वो किसी के मोहताज नहीं है। आज हर जगह पे, हर प्रांत में काम मिल सकता है। यकीनन उन्हें पूरे विश्वास के साथ अपने गांव में खोजना होगा।
राज्य में जाने की इच्छुक नहीं है, क्योंकि कोरोना जो महामारी है उसने इस प्रकार की दस्तक दी है और लोगों में दहशत का माहौल भी है, खास तौर पे दिहाड़ी कामगारों के परिवारों के मन में।
ऑडियो
चंदू
नहीं नहीं रत्नाकर जी, इसमें अभी ये टेम्पररी मुझे लगता है, ये अभी क्षणिक सारा का सारा माहौल है, सब तरफ एक भय का और डर का माहौल बना हुआ है, क्योंकि हम ये तो नहीं कह सकते कि सब अपने गांव में जाके वहीं सब रह जाएंगे, क्योंकि सब लोग अपने घर से जिस चीज के लिए निकले, रोजी रोटी की तलाश में निकले। आज उनकी रोजी रोटी को धक्का लगा है, इसलिए वापस पलायन कर गए। यदि इनकी रोजी रोटी यहाँ किसी रूप में चलती रहती तो मुझे नहीं लगता कि कोरोना के डर से गए, ये रोजी रोटी के डर से गए थे।
बिल्कुल।
कल वापस यदि रोजी रोटी के सारे ऑप्शंस खड़े हो जाएंगे तो वापस उल्टा पलायन इनका चालू हो जाएगा। अभी जो इधर से जैसे जा रहे हैं वैसे ही वापस इधर से जाते हुए रहेंगे। तो इधर से जाते हुए तो पूरे रास्ते में सबने सहायता कर दी, लेकिन क्या जब वहां से वापस जाएंगे तो क्या लोग वापस इतनी सहायता करेंगे? जब तो रोजगार के लिए जाएंगे, जब कोई सहायता करने नहीं आएगा तब उनको सारा अपना जाना पड़ेगा। पलायन रोकने में सब सरकारें इसमें निष्फल रही है, क्योंकि उनको रोकने के लिए कारण नहीं। आखिर ये तो सबको पता लग गया कि ये कोरोना का कोई इलाज नहीं है, सबको इसी के साथ में रहना। तो इसी के साथ में रहते हुए यदि कोई पॉलिसी बना ली जाती कि भाई आज नहीं कल तुमको यही सेटल होना है, यही रहना है, यही चलना है, तो शायद इंडस्ट्री वालों को जो आलोक जी बता रहे थे उस प्रकार का खतरा नहीं रहता। क्योंकि एक सेंट्रल पॉलिसी कहीं पे जो होनी चाहिए थी कि जो मजदूर जहाँ सबने वापस भेजने का प्रयास किया कि सब अपने गांव में बुलाओ, लेकिन किसी भी सरकार ने और किसी भी स्टेट ने यह प्रयास नहीं किया कि तुम यहीं रहो, इसके साथ में ही हम कैसा सोल्यूशन निकाल सकते हैं, ताकि, क्योंकि आर्थिक व्यवस्था संभालना बहुत जरूरी है, क्योंकि आर्थिक व्यवस्था के बहुत बड़े ये पहिए है, जो लेबर है बहुत बड़ा पहिए है, इनके बगैर आर्थिक व्यवस्था भी आगे नहीं बढ़ सकती। और गांव में आखिर क्या कर लेंगे, यदि वहां पहले ही रोजगार होते तो क्या अपने घर से बाहर निकल पाते, और खेती पे आखिर कितने लोग डिपेंड हो जाएंगे, ये बहुत बड़ा प्रश्न है। अभिषेक
इसमें मैं एक चीज जोड़ना चाहूंगा चंदू जी, कि सबसे बड़ी चीज मैंने कुछ जब ये लेबर लोगों से जब बातचीत की फील्ड पे कि भाई आप लोग क्यों जा रहे हैं यहाँ, वहां आप क्या करेंगे, जब वहां से आप यहाँ आए थे तो आप रोजी रोटी के लिए आए थे, अब आप वहां जाओगे तो उनका एक बहुत अच्छा जो उत्तर उन लोगों ने दिया वो था कि रोजी छोड़िए, रोटी हमें जरूर मिल जाएगी वहां पे।
जी,
तो अभी तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हमको रोटी मिल जाए वहां पे, रोटी हम लोग खा लेंगे,
बस ये मैं मुख्य मुद्दा जो है कि जो जहां से भागे उनके खाने पीने की रोटी की सुविधा नहीं थी।
रोटी की सुविधा।
रोजी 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 किसके लिए? रोटी के लिए। अब रोटी ही नहीं मिलती तो घर में जाके रूखी सूखी कैसी तो खा ही लेंगे घर में अपने। वहां फिर क्या होता है, गांव में उनको खर्चा नहीं, यहाँ बॉम्बे पूना में रहना है तो सब 5, 7, 10 हजार तो रहने का खर्चा लगाना पड़ता है, उसके लिए रहना पड़ता है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल
तो वही रोटी की, अब पहले रोजी की तलाश में आते हैं, अब रोटी की तलाश में वापस गाँव गए, तो वापस रोजी के तलाश में भी पलायन होगा नहीं होगा ऐसा नहीं है।
रोटी।
सारी इंडस्ट्री सब ठीक है, थोड़ा से रिस्ट्रिक्शंस आ जाएंगे, लेकिन वापस मुझे लगता है कि 6 महीने के दौरान में सब वापस जैसा का वैसा हो जाएगा। कोरोना के
मैं
बिल्कुल दिवाली तक।
साथ में कोरोना रहेगा रहेगा।
चंदू जी, चंदू जी, मैं इसके ऊपर मैं एक बात करना चाहता हूं कि आपने जो बात फरमाई है बहुत सही बात फरमाई है, लेकिन उससे जोड़ के मैं एक बात और कहना चाहता हूं कि nagpur शहर का जब से जो दिहाड़ी काम और जो कामकाज करने आए थे वे चले जाने से nagpur के जो बाकी के जो सेक्टर है, जो निर्माण जो काम होता है उसमें बहुत बहुत बड़ा असर गिरने वाला है, इसमें कोई
मुझे जो लगता है
या मेट्रो की भी नजर, मेट्रो का भी काम शुरू किया गया है।
दो राय नहीं। और सबसे और जी इमरान जी, मैं आपके पास आता हूँ, उससे पहले मेरी थोड़ी एक बात थी कि इसका जो असर है, अभी हाल ही में एक राज ठाकरे इन्होंने ये बात कही थी कुछ दिन
मेट्रो काम जिस तरह से,
सही है, सही है,
पूर्व में कि आप ये देखिए यूपी से उत्तर प्रदेश ये लोंडे के लोंडे आते हैं, यानी बड़ी पैमाने पे इकट्ठा लोग आ रहे हैं, इसे संभालना मुश्किल हो रहा है, तो ये लोग अपने गांव जाए। अब वे लोग अपने गांव चले गए, लेकिन आने वाले दिनों में nagpur का इकोनॉमिकली स्टेटस देखा जाए तो बहुत उसका जो स्तर है वो कम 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 होते जाएगा, क्योंकि अब कामगार 6 महीना बहुत ज्यादा समय होता है, 6 महीने में हजारों करोड़ों का काम होता है, उससे हम लोग नहीं कर पाएंगे, ये एक दुर्दैवी कहा जाएगा।
नहीं, मैं इससे सहमत नहीं हूँ। काम अपनी रूटीन में ठीक है। अभी क्षणिक में कहा कि 2-1 महीने की बात और है, कामगार यहाँ पे भी मिलेगा नहीं मिलेगा ऐसा नहीं है। बात उन स्टेट की करो, यूपी की करो, बिहार की करो, जहाँ लाखों मजदूर आ गए ऑलरेडी। यूपी और बिहार ऐसे बहुत गरीबी में चल रहा है, वहां के क्या हाल होंगे आप वो भी देखो ना। हम तो ठीक है, काम पुल आपका यदि मेट्रो 6 महीने नहीं बनती, साल भर नहीं बनती तो कोई फर्क नहीं पड़ना है। रोड यदि आपके साल भर नहीं बढ़ेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, सबकी जिंदगी चल रही है। लेकिन जो इंडस्ट्री से लोग जा रहे हैं, इंडस्ट्री की तो पूर्ति कम से कम लोकल लेबर कर सकता है, नहीं कर सकता ऐसा नहीं है। ठीक है, अभी जहाँ 100 लेबर का काम है 50 लेबर, क्योंकि आखिर डिमांड भी तो कम होगी ना। एक सबसे बड़ा इसमें जो एक आर्थिक में हमारा यहाँ पे देश में जो चलता है, शादी के कारण कितने ही इसके काम जाते हैं। जब तक वो चीज शादी फंक्शन और बड़े प्रोग्राम्स जब तक रेगुलर नहीं आते, जब तक मुझे नहीं लगता कि इंडस्ट्री के बहुत ज्यादा उत्पादन किसी काम करेगा।
जी हाँ बिल्कुल सही सही कहा।
बिल्कुल सही।
अगर शादी और इवेंट जैसे प्रोग्राम अगर नहीं होते हो तो एक आर्थिक जो
हाँ,
नहीं, कुछ नहीं हो गया ना।
गतिविधि
अभी अभी हर तरफ से गाइडलाइन ये आ रहे हैं कि इसके साथ में आपको जीना है, ये कब खत्म होगा पता नहीं। ये रोज के अब जैसा हम 10 दिन पहले जितने उत्साह से आंकड़े पूछते थे, धीरे धीरे आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट से हमारे भी आंकड़े पूछने का उत्साह कम हो गया। उसने बोल दिया 3 आ गए तो ठीक है, आए ठीक है, news बना दो। पहले हमारी खुद की उत्साह रहता है कि कब आंकड़ा है, क्या है क्या नहीं, news बताने की हम उत्सुकता रहते, हम भी उससे कम होते चल जा रहे। तो धीरे धीरे लोग भी इसके आदी होते जाएंगे। आज लोग अभी जैसे आलोक भाई ने पूछा, आपने पूछा कि कितने हो गए, बाद में ठीक है दूसरे दिन सुबह देख लेंगे कितने हो गए। ये स्थिति आने वाली है आगे चल के। तो कहीं ना कहीं हम लोग इसमें, हाँ कहीं ना कहीं हम इस चीज को हाँ सटल होंगे और धीरे धीरे इसकी आदत पड़ जाएगी।
नहीं हो चुका है, ये हो चुका है, ये हो चुका है, हो चुका है।
लोगों ने घर से निकलना चालू किया आज 3 बजे तक, हालांकि सुबह 7 बजे से 3 बजे तक जितना भी व्यापार करना है, जितना भी आपके आवश्यक कार्य पूरे हो जाते हैं, उसमें कहीं बाधा ही नहीं आती।
लाइफ स्टाइल हो जाएगी पूरा। सब लोगों को आपको जैन बनना पड़ेगा। जैन लोग 5 बजे के पहले सारा कुछ निपटा लेते हैं, 500 आपको ये 11 से 5 तक करो ड्यूटी, जैसे ऑफिस में 11 से 5 होता है वैसे व्यापार भी 11 से 5 होगा, इंडस्ट्री भी होगी, उत्पादन ठीक है जितना लोकल में लगेगा लोकल के हिसाब से चलते रहेगा। और कहीं मुझे नहीं लगता कि किसी प्रकार की कमी आएगी, हम लोग इसको जीत लेंगे।
हम लोग अवश्य
उत्पादन के ऊपर से मुझे एक बात लग रही है कि राज्य उत्पादन शुल्क विभाग और जिलाधीश इनके आदेशों पे जिस प्रकार से शराब की दुकानें जो शुरू है उसका पूरा काफी अच्छे से रिपोर्टिंग हमारे संवाददाता अभिषेक मानसिंह ने की थी। अभिषेक, हम आपके पास आना चाहते हैं। अभिषेक, ये बताइए, क्या राज्य उत्पादन शुल्क द्वारा जो कामकाज जो किया जा रहा है वो कितना किस किस प्रकार का हो रहा है, और जो शराबी की जो कतारें जो लगाई जा रही है, जो बड़ी बड़ी जो कतारें जो है, उसको देख के क्या लग रहा है आपको? क्या कहीं ना कहीं उन्हें अमृत मिल रहा है?
संजय जी, अमृत की तो आवाज आ रही है सर मेरी?
हाँ, आपकी आवाज आ रही है, हम सुन पा रहे हैं।
इसका ऑडियो नहीं है बराबर इमरान,
ऑडियो बराबर नहीं आ रहा है। हाँ।
आवाज आ रही है?
आवाज आ रही है अभिषेक आपकी।
हाँ बहुत वीक ऑडियो है लेकिन आपका।
अरे वीक आ रही, वीक आ रही।
संजय जी, उनके लिए तो वो अमृत ही है क्योंकि इतने दिनों के वो इतने दिनों तक उनको शराब नहीं मिली है।
वीक है आवाज।
लेकिन एक महत्वपूर्ण है कि जब महाराष्ट्र सरकार ने दारू जो ऑनलाइन हो या ग्रामीण क्षेत्रों में बेचने की बात हो, तो वो जब घोषणा की थी उसके बाद मनपा आयुक्त तुकाराम मुंडे ने उससे उस घोषणा से nagpur में लेकिन शराब बेचने को मना किया था। उसके बाद आलोचना भी हुई थी। उसके एक दो दिन पहले कलेक्टर रविंद्र ठाकरे ने भी एक पत्र जारी करके कहा था कि ग्रामीण क्षेत्रों में हम दुकानें चालू करने की अनुमति देते हैं। कल पूरा दिन ग्रामीण क्षेत्रों में दुकानें चालू रही, लोगों ने जो शराब प्रेमी थे उन्होंने बड़ी बड़ी कतारें लगाई है। इस कारण जो 93 लाख का कल का जो उत्पादन शुल्क को आवक आने को 93 लाख की बताई जा रही है। लेकिन जो कतारें थी, जो नियम थे उसके कोरोना के, वो पालन ही हो गए।
जी।
इसलिए आज आखिरकार उत्पादन शुल्क को ग्रामीण क्षेत्र के दुकान करने पड़े, वो भी ऑनलाइन करना पड़ा। ग्रामीण क्षेत्र में भी अभी भी देसी दारू के दुकानें चालू रहेंगे, विदेशी दारू उनको भी अभी ऑनलाइन ही परचेज करनी है।
तो चंदू जी, हम आपसे ये पूछना चाहते हैं, क्या सरकार के पास महज शराब ही एक ऐसा महसूल या पैसा आने के स्रोत बने हुए, क्या अन्य और कोई जरिए नहीं है क्या?
नहीं, महसूल की बात से ज्यादा मुझे लगता है दूसरा जो दबाव है, ज्यादा प्रेशर होगा, कुछ इंडस्ट्री का बोलो कुछ लोगों का बोलो, क्योंकि दारू लोगों को नहीं मिल रही है तो कहीं ना कहीं लोगों को जो हैबिचुअल उनको परेशानी हो रही है। और मुझे लगता है ये चीज चालू कर देनी चाहिए, क्योंकि दारू जिसको पीना है, आज जो 2000 की दारू 6000 में ले रहा है। तो ये जब चालू होती थी तो इसमें मैं तो जब भी सुझाव दिया था कि इस पे 300 टाइम्स टैक्स लगा दिया जाए, यानी 150 की दारू आप उसको 600 रुपया कर दीजिए, क्योंकि लोगों ने बंद के पीरियड में 150 की दारू 600 में लेके पिया। यदि राजस्व की बात है, राजस्व पूरा करना है तो सरकार एक ही क्षेत्र से पूरी राजस्व पूरा वसूल करे ना, फिर छूट क्यों देवे? आप उस पर 300 टाइम्स ड्यूटी लगा दीजिए। और जिसको पीना है पहले लिया, हमने देखा कि 1500 की दारू लोगों ने 5000 में 6000 में लिए तो लेंगे ना। दारू है उसके साथ में गुटखा बिकता है, 2 रुपए की बुड़ी 10 रुपए की बिक्री। जो चीज को बंदी लगा के उसमें क्या होता है, दो प्रकार का नुकसान है, तो डुप्लीकेट माल मिलने के चांस है और गवर्नमेंट का रेवेन्यू डूबता है, और कई जगह इसमें इसके कारण झगड़े भी हो जाते हैं। तो झगड़े ना हो, और ये जो यदि इसको अधिकृत रूप से ज्यादा ड्यूटी, क्योंकि दारू पर यदि ड्यूटी आपने ज्यादा भी लगा दिया तो कोई आंदोलन नहीं करेगा,
बिल्कुल बिल्कुल। मैं एक बात ये भी कहना चाहता
कोई आंदोलन नहीं करेगा। मोबाइल बंद कर दीजिए ना।
चंदू जी, आप ये जो बात कह रहे हैं, इस दिशा में मेरे सूत्रों ने मुझे बताया है कि ये निर्णय सरकार के विचाराधीन है और एक महीने में इस पर निर्णय होने वाला है।
हाँ जी जी, चलो बढ़िया, अच्छी बात है। यदि हमारी बात यदि कोई भी रूप में वहां तक पहुंचती है, क्योंकि दारू पीने वाला आंदोलन नहीं करता, वो दारू खरीदने के लिए लाइन में जब खड़े रह सकता है, तो मुझे लगता है कि सरकार एक ही क्षेत्र से रेवेन्यू, मैं तो भाई यदि दारू आपको नहीं करना है, 2 रुपए लीटर दूध पे आप टैक्स लगा दो, लोग सहज दे देंगे और शायद दारू से ज्यादा उत्पादन उससे भी मिल सकता है।
ये पहुंच सेक्रेटरी लेवल के अधिकारी से मेरी बात हुई थी तो उन्होंने ऑफ the camera मुझे बताया कि अब रेवेन्यू का स्रोत है वो ये दो ही चीज बची है और इस पे हम लोग जो आपने अभी बात बोली उस वही वो लोग इम्प्लीमेंट करने वाले हैं।
जी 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 जी।
परसेंटेज 300 से 200 हो सकता, 200 से 250 हो सकता है, लेकिन ये होगा जरूर और एक महीने में होगा।
क्या मैं आपसे पूछना रत्नाकर जी, क्या दारू के भाव बढ़ने से पीने वालों की संख्या में कमी आएगी या दारू की बिक्री में कमी आएगी, क्या लगता है? जैसे आप अभिषेक ने भी रिसर्च किया है, आप लोगों ने किया है, मेरा दारू का क्षेत्र नहीं है इसलिए मैं बहुत बोल नहीं पाता, आलोक जी को भी पता है, इमरान को भी पता है, इसलिए क्या लगता है पीने वाला 4 गुना में खरीद लेगा?
बिल्कुल, वैसा तो ये हमारा भी क्षेत्र नहीं है, लेकिन हम जो समाज में जो रहते हैं और जो लोग हमसे आके मिलते हैं, क्योंकि जब हम रिपोर्टिंग करते हैं तो हर किस्म के लोग हमारे पास आते हैं और दारू के लेके काफी अच्छी बात करते हैं। एक बात मैंने देखा कि लोग कुछ ऐसे जो शराबी है, जिन्हें पियक्कड़ भी कहा जाता है, उन्हें भूखा रहना पसंद है मगर बिना दारू के नहीं, वे एक पैक तो भी मारना चाहते हैं। और दारू को लेके एक बात मेरे ये भी मैं कहना चाहूंगा कि जिस तरह से राज्य उत्पादन शुल्क इन्होंने भीषणखोरी में बड़े पैमाने पे वहां का जो दारू का जो जखीरा था उसको पूरी तरह से ध्वस्त किया था और उस कार्रवाई में INBCN की पूरी टीम भी वहां पे थी। सवाल ये उठता है कि यदि आपको वो आदिवासी लोगों के दारू के जो शराब जो जहरीली शराब के तौर पे वो बोल रहे थे, अगर उस महुआ की दारू अगर उसको आपको पूरी तरह से नष्ट करना है तो फिर नष्ट करने के बजाय उन्हें परमिशन क्यों नहीं देते? क्योंकि उसमें भी तो राजस्व आ सकता है। एक तरफ आप अंग्रेज विदेशी दारू को पूरी तरह से सहूलियत दे रहे हो, तो वही दूसरी ओर ऐसे महुआ फूल से बनी हुई शराब को आप पूरी तरह से पाबंदी कर रहे हो।
नहीं, अब कोई बहुत बहुत अधिकृत जानकारी नहीं है और हम अधिकृत बोल भी नहीं सकते, लेकिन राजस्व भी दो टाइप के रहते होंगे आलोक जी। राजस्व एक टाइप का तो नहीं रहता, एक दो टाइप के भी राजस्व रहते होंगे। दूसरे टाइप का जो राजस्व मिलता है उसके कारण उनकी दुकानें चालू हो जाती, हाथ भट्टी वाले कहाँ से दूसरा राजस्व देंगे?
बिल्कुल। और nagpur की शराब
कहीं ना कहीं हमारा देश कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार से लिप्त तो है ही ना।
नहीं, इनको लाइसेंस
जी, अगर nagpur की शराब की, चंदू जी आपने पूछा था कि nagpur की शराबियों की हाल क्या है, मतलब दारू के
नहीं, इनको
जी,
बारे में क्या कहना चाहेंगे, तो मैं आपको बता दूं जिस दिन से लॉकडाउन शुरू हुआ था हफ्ता भर में एक सुसाइड का मामला शराब के कारण सामने आया था और कई एक दो मामले सामने आए थे, सुसाइड करने की कोशिश कर चुके थे। वो प्रताप नगर थाना अंतर्गत एक घटना हुई थी, एक वाड़ी थाना अंतर्गत घटना हुई थी, एक अंबाझरी थाना अंतर्गत। उसमें जो प्रताप नगर थाना अंतर्गत वो सुसाइड कामयाब हुआ और वो सुसाइड हो गया, ये दारू की वजह से हुआ। और काफी एक आपराधिक किस्म की घटनाएं भी nagpur में हुई थी। एक मर्डर हुआ था, एक पिता को एक बेटे ने मार दिया था, एक शायद वो नशे की वजह से हुआ था।
दारू के लिए, दारू के लिए
नहीं, दारू नहीं बोलेंगे, ये एक ड्रग्स था, एक ड्रग्स का सेवन वो करता था और दारू भी लेता था, शायद वो दोनों भी मिक्सअप। और कुछ देर लॉकडाउन की वजह से काफी दिनों से मिल नहीं रही थी, तो उसके वजह से उसके दिमाग में एक मानसिक, क्या बोले उसको, मानसिक प्रताड़ना से वो कुछ अजब तरीके से उसने अपने पिता पर, अपने माँ पर हमला किया और पिता की जान ले ली। इस तरह की घटनाएं nagpur में हो चुकी है। तो शायद दारू एक
नहीं, दारू के कारण तो मिलने और नहीं मिलने के कारण दोनों के बहुत सारे ऐसे किस्से होते हैं।
इफेक्ट और साइड इफेक्ट
कई घरों में पति पत्नी में झगड़े होते हैं, कई जगह भाई भाई में झगड़े होते हैं, घर में अक्सर दारू को लेके। अभी अभी हमारे यहाँ एक और ब्रेकिंग आई है, अभी टोटल जो हो गया है हमारे यहाँ, अभी मैं 99 बता रहा था, अभी 101 आंकड़ा हो गया है। एक लाल खड़ी से और पुरुष मिला और एक सिंधु नगर नया एक और हमारे यहाँ का एरिया भी जुड़ गया।
अमरावती में।
सिंधु नगर में पहले नहीं थे, ये कौर नगर से आगे का भाग है। एक नए अभी तक बोला ना, एक विशेष एरिया में हमारे यहाँ कोरोना के पॉजिटिव मिल रहे थे, लेकिन अब पूरे शहर में कहीं ना कहीं एक एक दो दो के रूप में यह आगे बढ़ते जा रहा है। तो जैसे अभी हमारे यहाँ जैसे सभी पूरे महाराष्ट्र में बोलो, पूरे देश में बोलो, 10 दिन के बाद लोगों को छोड़ दिया जा रहा है। अपन दारू का मुद्दा बीच में ले लिया, अपना कोरोना का मुद्दा बाजू हट गया। कल भी अपनी इस पर चर्चा हुई थी। आलोक जी, नई गाइडलाइन आई है, आपको भी जानकारी है उसकी, कि 10 दिन में अभी कोरोना के जो मरीज ले जाए जाते दवाखाने में, उसको छोड़ दिया जाता। अब ये कैरियर्स बना के बाहर घूमेंगे तो इसका भी फर्क पड़ेगा। अब लोगों को इससे जीने की आदत तो डाल देनी है और बहुत ज्यादा इसका, क्योंकि आमतौर पर हमने देखा कई बीमारी से जितने इसमें मरे उससे कई बीमारी से कई ज्यादा लोग दूसरे इससे भी मर जाते हैं। मुख्य रूप से इसमें जो जिन लोगों को खतरा है, जिनके घर में कोई बीमार है, किसी को कैंसर है, किसी को टीबी है, किसी को अस्थमा का रोग है, किसी को हाई बीपी है, शुगर है, उन्हीं लोगों को शायद ये ज्यादा इफेक्ट करता है। हमने जितने अभी केसेस देखे, आप लोगों को क्या इसमें राय है?
मैं 2-3 विषय पे बात करना चाहूंगा। अभी हमारा एक दारू और शराब का विषय था, तो मैं इसको फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड आपको कुछ बताना चाहूंगा कि मेरे जो सूत्र हैं मुंबई में और मेरे जो फिल्म कलाकार कुछ मित्र हैं, कुछ सीरियल्स की जो हीरोइंस हैं, उन लोगों से मेरा बातचीत हुआ, तो इसमें से मैंने पाया कि 60 से 70% डिप्रेशन में चले गए हैं ये लोग, शराब ना मिलने के कारण और ड्रग्स ना मिलने के कारण।
जी जी जी,
तो
डबल डिप्रेशन, एक तो काम नहीं, दूसरा शराब नहीं, तीसरा पैसा नहीं।
हाँ, क्योंकि वो लोग उसके बिना नहीं रह सकते बिल्कुल। वो उनके एक, जैसे हम बोलेंगे ना कि कोरोना के साथ ही हमको चलना है अब, तो वो उसके बिना कभी चले नहीं ना चल सकते थे, और उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि ऐसा होगा।
जी,
तो ये जो है कि हिंसा का जो है उनके घरों में जो हिंसा हो रही है ना, वो बहुत ज्यादा हो रही है और वो अति प्रमाण पे हो रहा है वहां पे। और दूसरा जो,
यानी आपका कहना है कि ये वर्ग को बचाना है तो दारू बहुत आवश्यक है।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वहां के लिए तो बिल्कुल आप आवश्यक मान के चलिए उसको।
कोरोना वायरस को
यानी जैसे हम लाइफ स्टाइल अपना रहे कि मास्क पहनना है, सैनिटाइजर का यूज करना है, लोगों से डिस्टेंस बनाए रखना है, वैसे भी भाई दारू की बोतल भी जेब में लेके जिसको पीना है घूमना पड़ेगा।
जी हाँ, जी हाँ।
हाँ, वो तो स्टोर करके रख लेंगे, ये मान सकते हैं हम लोग। मैं और
नहीं, अब तो बिक रही है ना, स्टोर करना क्यों भाई?
लॉकडाउन के दौरान
ऑन में लेने के बजाय गवर्नमेंट को ज्यादा ड्यूटी दे, जैसा आप बता रहे हैं भाई ऑन में भी ले लो, गवर्नमेंट को ज्यादा, वो तो इजीली मिल जाएगी ना। दारू कोई बंदी तो नहीं है दारू को।
अब डर हो गया, अब डर हो गया चंदू जी कि कब बंद हो जाएगा, कब चालू होगा। तो अब वो लोग 2 महीने 60 दिन नहीं रुक सकते हैं।
जी जी जी।
नहीं, अब आलोक जी हमने इस बात पे बात करनी चाहिए, अब कभी बंद नहीं होगा, जैसा वैसे जीना पड़ेगा हमको, सबको इसी मोमेंट पे भी आना पड़ेगा और यही चीजों का प्रचार भी करना पड़ेगा कि भाई ऐसे चलेगा, बंद नहीं हो, क्योंकि बंद के डर में पैनिक हो जाते लोग, 100 की दारू 300 में खरीदते, कम से कम वो लोगों पे बारी नहीं आए, तो ये डर निकालना पड़ेगा लोगों को अब बंद होने का। सरकार को भी ये प्रयास करने पड़ेगी कि हम बंद नहीं करेंगे, हाँ ठीक है लाइफ स्टाइल चेंज करनी पड़ेगी, एक दिन का बंद हो सकता है, दूसरे दिन चालू, हफ्ते में एक दिन बंद हो। जैसे हमारे यहाँ पे भी 3 बजे से जनता कर्फ्यू चालू हो जाता है अमरावती में, तो सोमवार को सुबह 7 बजे तक जनता कर्फ्यू रहेगा। ये अल्टरनेट हो सकता है। अब बंद का मुझे नहीं लगता कि पर्याय अब काम करे। अब यदि ये चालू करने का बंद वापस करना पड़े, वापस यदि लॉकडाउन करना पड़े, तो मुझे नहीं लगता कि भारत से ज्यादा स्थिति खराब किसी की और की होगी।
बिल्कुल, लॉकडाउन के चलते कई ऐसे विषय जो उभर कर सामने आ रहे हैं। लॉकडाउन के चलते जैसे शराब का एक विषय हो गया, कोई ऐसे कुछ लोग हैं जिनकी शादियां हैं महज 3-4 लोगों के बीच में हो रही है, तो वही एक सबसे बड़ा सवाल आज उभर कर nagpur में ये सामने आया है, वो मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको अभी अपडेट कराऊं कि nagpur में कुल मिला के 338 ये कोरोना पॉजिटिव संक्रमित पाए गए हैं, तो वहीं 193 लोग निगेटिव आए हुए हैं और 5 लोगों की, जैसे कि गड्डी गोदाम की कल एक महिला की मृत्यु हुई थी, कुल मिला के 5 का पूरा फिगर अब तक आंकड़ा आ चुका है। अब हमारी जो संवाददाता थी क्षितिजा देशमुख, लगता है क्षितिजा किसी कारणवश बाहर जा चुकी है। ये क्षितिजा का सवाल था कि ब्यूटी पार्लर जो सलून होता है वो न खुलने से महिलाएं काफी परेशान है। एक तरफ घर के पुरुष कई जो शराबी है वो शराब से परेशान है नहीं मिलने से, तो वही महिलाएं जिनके वो श्रृंगार नहीं कर पा रही है, वो संवर नहीं पा रही है, उनके जो केश है वो केश रचनाएं काफी बढ़ रही है। ऐसे में वो करे तो करे क्या, ये सवाल बरकरार है। और तकरीबन आज 15 से 20 महिला हमारे संवाददाता क्षितिजा देशमुख से आके मिले थे और वही हम उनसे बात कर रहे थे कि आखिरकार उन महिलाओं ने क्या बातचीत की, क्या चाहते हैं वे और किस तरह से आपने रिपोर्टिंग की। मगर किसी कारणवश उन्हें इस पैनल से कामकाज के लिए बाहर जाना पड़ा। कोई बात नहीं, हम अभिषेक के पास थोड़ा आना चाहेंगे। अभिषेक, आप बताइए कि उस समय में आप मौजूद थे, आपसे कुछ बात हुई है क्या केश रचनाओं को लेके, जिस प्रकार से बार बार लोगों ने ऐसा सुनाई दिया कि बार बार लोग अपनी जो कैंचियां है, कंघी है, उसको बेचने के लिए nagpur में निकाले हैं, क्योंकि उनका ये मानना था, जिलाधीश को बंडू राउत हमारे यहाँ के एक पार्षद है, उन्होंने कहा था कि यदि बार बार लोगों का दुकानें शुरू नहीं होगी तो हमारी कैंची और जो जो है, जैसे कि कैंची है, कोम है, कंघी है, उसको हम बेचने के बाहर निकालेंगे।
भेजो ना रिप्लाई, रिक्वेस्ट भेजो ना।
क्या लगता है आपको?
जी अभिषेक, मैं आपको रोकना चाहूंगा इस बीच में, एक मजाकिया बोलो या फिर एक कुछ सवाल पूछना चाहूंगा चंदू जी से। चंदू जी, जब कोरोना की शुरुआत हुई थी, लॉकडाउन शुरू हुआ था, तो चंदू सर के बाल ठीक थे, अभी उन्होंने बाल पूरी तरह से निकाल लिए। मैं पूछना चाहूंगा ये आपने कहाँ किया?
नहीं, ये तो घर पे ही किया है, घर के बाहर जाके प्रयोग नहीं किया है, घर पे ही कर लिया है। क्योंकि हम लोग ऐसा है ना, एक थोड़ा मुझे बाकी डॉक्टर से भी कई लोगों से जानकारी मिली थी, हम लोग दिन भर बाहर घूमते हैं, फील्ड में रहते हैं, कौन कोरोना का पेशेंट रहेगा नहीं रहेगा हमें पता नहीं। और हालांकि ठीक है कोरोना का पेशेंट ठीक भी हो रहा है, लेकिन किस प्रेशर में हमारे साथ में आता है, किस पे नहीं आता है, क्योंकि हमको भी वापस बाहर घूम के परिवार के साथ में जाना पड़ता है, परिवार में रहना पड़ता है। घर में कितना सोशल डिस्टेंसिंग मान लेंगे आप, कितने कितने दूर बैठेंगे घर में, साथ में खाना आज भी चलता है, साथ में आप दूर दूर बैठ के खाना नहीं खाएंगे। इन सब चीजों को होते हुए कम से कम एक सिक्योरिटी के तौर पर, क्योंकि हम मास्क, चेहरा तो मास्क से ढक लेते हैं, हाथ सैनिटाइज कर लेते हैं, एक सर हमारा खुला रहता है और सर में बहुत ज्यादा जगह है वायरस को बैठने की, और सर पे भी इसका सरफेस बन जाता है, सर पे भी बहुत ज्यादा दिन तक जिंदा रह सकता है। ये हमारे घर में जाए, घर में जाके फैले, इधर उधर जाले, तो हिसाब से भी एक थोड़ा वो भी था। और हमको हर बार, यानी दूसरा कारण और था कि हमको बार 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 इसी चीज पे हमको टीवी पे आना पड़ता, तो एक एक चेहरा देखते भी लोग परेशान हो जाते, थोड़ा चेहरा भी चेंज करना था, एक वो भी कारण था।
चेहरा अच्छा दिख रहा है।
हाँ <laughs> थोड़ा थोड़ा हम और क्या करें, हम तो मेकअप कर नहीं सकते, हम तो बाल संवार नहीं सकते, बाल हमारे कितने संवरेंगे, कितने हम लिपस्टिक नहीं लगा सकते, हम आईब्रो नहीं बना सकते, हमारी लिमिटेशंस है।
<laughs> काफी अच्छा दिख
आदमी कितना कर लेगा, थोड़े बाहर की स्टाइल ही चेंज कर लेगा, अब चेंज बार बार तो है नहीं, तो स्टाइल क्या बनेगी, बस एक टक्कल बना लिया एक और अच्छा लग रहा है। और इसी के चलते अमरावती में करीब करीब 100 लोगों ने और पीछे हमारे बाल साफ कर लिया। अभी एक फैशन सा चल पड़ा है।
और ये जहाँ बाल चंदू जी, जहाँ ये जो बाल है, बाल साफ करने की जो बातें, और देखिए जिसकी जैसे अमिताभ बच्चन साहब हो, विनोद कुमार साहब हो, देव कुमार साहब हो, उस जमाने के उनकी जो केश रचनाएं जो चलती थी, जो बालों का जो डिजाइन चलता था अच्छा चलता था।
रहा है, कहीं नए लोग आंदोलन ना करते।
लेकिन वही चाहे फिर शेट्टी हो जो काफी अच्छे खलनायक थे, उसके बाद अनुपम खेर हो, अमरीश पुरी हो, ये लोग टोटली पूरी तरह से इस तरह से दिखाई देते हैं कि जिनके एक भी सिर पे बाल नहीं है, फिर भी आज उनका रुतबा, उनका
संजय जी एक अपडेट आ रही है, एक
नहीं,
कामकाज
अपडेट आ रही है, एक मुंबई,
वो रत्नाकर जी उनकी मजबूरी है, मेरी मजबूरी नहीं है ना।
नहीं, उन्हें
एक आपको बीच में
नहीं, वो अच्छा दिखाई देते, ये मेरा कहना था।
एक मुंबई से अपडेट आ रही है, मुंबई से एक अपडेट आ रही है।
इमरान,
मुंबई में आज दिन भर में 884 नए केसेस आए हैं और मृत्यु की संख्या आज 41 हो चुकी है। टोटल केसेस अब तक 18,396 हो चुके हैं और 696 लोगों की मृत्यु हो चुकी है। ये जो आज रिपोर्ट आई है ये मुंबई की आई है। मुंबई में जिस तरह से,
मुंबई के बारे में आलोक जी के बारे में बताऊं, आलोक जी का यानी घूमना फिरना मुंबई में है, पूना में है और nagpur और अमरावती के मूल में है वो, यानी अमरावती, nagpur और ज्यादा टाइम दिल्ली रहते हैं। आप 5 जगह की जानकारी इनसे अकेले से ले सकते हैं, 5 जगह की रिपोर्टिंग बहुत अच्छी कर सकते हैं हमारे लिए।
मुंबई के बारे में अभी एक और आपको न्यूज दूं कि वानखेड़े स्टेडियम जो है वो सरकार अपने कब्जे में ले रही है
हाँ, क्वारंटाइन बना।
हेलो
और पेशेंट मुंबई में तो स्थितियां तो बहुत विकट है, आप लोगों को भी पता है।
इमरान भाई, डॉक्टर अविनाश जी की रिक्वेस्ट आई है क्या?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, एक मिनट।
एडमिट करिए ना उनको।
ओके ओके
मुंबई में सबसे बड़ा जो चिंता का विषय है वो लोकल ट्रेन रहेगा।
जी
लोकल ट्रेन को किस प्रकार से ये लोग लोकल ट्रेन चलाएंगे उस पर बहुत कुछ निर्भर करेगा।
जी हाँ,
नहीं, अब क्या लगता है लोकल ट्रेन पहले जैसी कभी हो पाएगी उतनी भीड़ और उतनी है कभी? खास साल दो साल तो मुझे लगता है भले पटरी पे भले गाड़ी आ जाए, लेकिन कहीं ना कहीं भीड़ को तो हमको थोड़ा सा मेंटेन करना पड़ेगा।
उसके लिए क्या पर्याय रहेगा?
शायद
हमारे साथ में अमरावती से डॉक्टर अविनाश चौधरी जुड़े हुए हैं। कोरोना के ऊपर बहुत अच्छी स्टडी इन्होंने की है और इनको हर चीज की कोरोना से लेके होता कैसे और ठीक कैसे होता है और ऐसे आदमी कैसे मरता है, इन सारे पूरी पूरी और हर चीज की गवर्नमेंट की पॉलिसी की भी जानकारी आप इनसे जानकारी ले सकते हो, कोई भी टेक्निकली रूप से मेडिकल कुछ भी लगता है तो। आवाज आ रही है अविनाश जी आपको?
सर हेलो
स्वागत है आपका। हाँ,
डॉक्टर साहब स्वागत है आपका।
धन्यवाद जी, धन्यवाद, स्वागत आपका भी स्वागत है।
जी
ये अपन nagpur INBCN पे है, अभी nagpur से है।
सर जी क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है nagpur, क्या हाल है भाई, कैसे चल रहा है nagpur?
जी, nagpur के हाल के बारे में अभी आपको बता दूं, अभी एक थोड़ी खुश खबर आ रही है। nagpur में अभी 5 जो पेशेंट है डिस्चार्ज किए गए वो है सतरंजीपुरा के। जी हाँ, अभी सतरंजीपुरा के हाल में बता दूं, सतरंजीपुरा में अब तक जो हॉटस्पॉट माना जा रहा था nagpur, बता दूं सतरंजीपुरा जो nagpur का हॉटस्पॉट बताया जा रहा था, 104 पेशेंट सतरंजीपुरा से मिले थे, उसमें से आज और 5 पेशेंट डिस्चार्ज हो चुके हैं।
हेलो।
इसके पहले 83 पेशेंट डिस्चार्ज हो चुके थे। मतलब अब गिनती की जाए तो 88 पेशेंट डिस्चार्ज हो चुके हैं, यानी 15 पेशेंट सिर्फ वहाँ एक्टिव है। एक अच्छी खबर यहाँ nagpur में है। और दूसरी ओर देखा जाए कि मोमिनपुरा एक दूसरा हॉटस्पॉट है, 158 पेशेंट वहाँ पाए गए हैं, उनमें से 59 पेशेंट डिस्चार्ज हो चुके हैं, 98 पेशेंट एक्टिव है। ये जो गवर्नमेंट की नई नियमावली आई है उसके वजह से बीते 3 दिन में तकरीबन 86 पेशेंट डिस्चार्ज हो चुके हैं। अब तक nagpur के पेशेंट जो 338 है उसमें से 198 पेशेंट डिस्चार्ज हो चुके हैं।
थोड़ी देर में,
तो
थोड़ी देर में आ रहा,
गुड, वेरी गुड।
क्या कहोगे डॉक्टर साहब, ये जो नई डॉक्टर की नई
जी नहीं,
थोड़ी देर में आता लाईव्ह मध्ये मी येतो थोडं, थोड़ी देर में आ रहा हूँ।
नियमावली आई है किस हद तक ठीक है, 10 दिन में पेशेंट जो छोड़ने वाली पेशेंट?
जो अभी 10 दिन 2-3 दिन पहले जो ICMR के डायरेक्टिव्स आए हैं वो ये है कि इर्रेस्पेक्टिव ऑफ टेस्ट पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, पेशेंट अगर सिम्टमेटिकली इम्प्रूव्ड है या पेशेंट को कोई नए सिम्टम्स नहीं है, फीवर नहीं है, खांसी नहीं है, तो इस तरह के पेशेंट डिस्चार्ज करते समय टेस्ट करना अनिवार्य नहीं है।
पार्थ येत आहे मी।
रादर देन जो पेशेंट सिम्टोमेटिक है उनके लिए बेड की उपलब्धि या अवेलेबिलिटी निर्माण करना ज्यादा जरूरी है। और इन्होंने ऑब्जर्व किया है कि 10 दिन के बाद अगर टेस्ट पॉजिटिव है तो ये जरूरी नहीं कि वो 15वें दिन या 16वें दिन वो निगेटिव आएगी। कुछ पेशेंट की टेस्ट 4-4 हफ्ता तक पॉजिटिव रह रही है और इसका मतलब ये भी नहीं है कि उनको क्वारंटाइन करना जरूरी है, उनको होम क्वारंटाइन करके भी रखा जा सकता है।
जी
और उनको सिर्फ ये ऑब्जर्वेशन में रखना है कि उनको अगर बुखार आ रहा है तो रिपोर्ट करना है, अगर उन चीज को अगर कोई नए कंप्लेंट्स कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, सांस लगती है, हाइपोक्सिया होता है, तो उनको पल्स ऑक्सीमीटर, छोटे पल्स ऑक्सीमीटर अवेलेबल करा रहे हैं या कोई मेडिकल वर्कर जाके उनका ऑक्सीजन सैचुरेशन और इस तरह के कंप्लेंट्स के बारे में और फीवर के बारे में रिपोर्टिंग।
ये डॉक्टर साहब ये क्या होता है? डॉक्टर साहब ये पल्स बता रहे हैं आप, क्या होता है ये क्या?
पल्स ऑक्सीमीटर का मतलब है शरीर के अंदर ऑक्सीजन की मात्रा गिनने का छोटा सा एक 4, 3, 2 इंच बाय 1 इंच वाला, 1.5-2 इंच वाला एक छोटा सा इक्विपमेंट है, इसको ऑक्सीमीटर बोलते हैं। ये हाईली ट्रांसपोर्टेबल, पोर्टेबल होता है, जेब में भी रहता है और उसकी कॉस्टिंग भी बहुत सस्ती है, 500-700 हजार रुपए का मिलता है। बहुत ज्यादा स्पेसिफिक नहीं है पर सेंसिटिव जरूर है। अगर सैचुरेशन बहुत कम हो रहा है तो अर्ली डिटेक्ट करेगा, पर अगर ब्लड प्रेशर में अगर कुछ चेंजेस है तो शायद उसके साथ इसके वेरिएशन आ सकते हैं। पर अगर पेशेंट को सांस अगर फूल रही है तो उसके साथ अगर उसका सैचुरेशन को अगर कोरिलेट करके देखते हैं तो उसकी यूटिलिटी काफी हो जाती है, क्योंकि प्राइमरीली कोरोना के पेशेंट्स का जो डिटोरेशन है, यानी उनकी हालत अगर कमजोर हो रही है, घसर रही है, तो वो एक तो बुखार बढ़ता है यानी उसमें इन्फेक्शन बढ़ रहा है, और दूसरा उसके फेफड़े के अंदर पानी या सूजन आ रही है जिसके कारण ऑक्सीजन की मात्रा कम हो रही है, जो सीरियस हो रहा है। ये दोनों के माध्यम से असेस किया जाता है। इसलिए दोनों पैरामीटर को घर को भी मॉनिटर किया जा सकता है। उसके लिए उनको हॉस्पिटल में रखना जरूरी नहीं था। पहले कम से कम 14 डेज का स्टे रखते थे, 2 टेस्ट निगेटिव आने के बाद डिस्चार्ज करते थे। अभी वो क्राइटेरिया थोड़ा सा उन्होंने शिथिल कर दिया है। 10वें दिन अगर पेशेंट कंफर्टेबल है, उनको कोई सिम्टम्स नहीं है, तो उनको आगे के 4 दिन के लिए अस्पताल में रखने से बजाय एक हफ्ता घर में क्वारंटाइन करना भी उतना ही उचित है। उससे अगर पेशेंट अगर अच्छी तरह से फॉलो करता है तो सोसाइटी का इन्फेक्शन रेट बढ़ने के कोई पॉसिबिलिटीज नहीं है।
डॉक्टर साहब जैसा आप बता रहे हैं अभी कि यानी 10 दिन बाद उनको छोड़ के, तो 7 दिन घर में उसको सेल्फ मॉनिटरिंग करनी है, बराबर है? 7 दिन में भी उसके सिम्टम्स और कम ज्यादा हो सकते, कम ज्यादा हो सकते हैं, तो उसने रिपोर्ट करनी है।
एग्जैक्ट
और ये 7 दिन बाद क्या,
उनको रिपोर्ट करनी है तो मेडिकल सर्वेंट, मेडिकल एम्प्लॉय जो है, मेडिकल वर्कर जो है, वो उनको बीच बीच में जाके मॉनिटर भी कर सकता है।
हाँ
अगर ऐसे केसेस में सरकार के तरफ से मॉनिटरिंग होती है, उनके कॉन्टैक्ट नंबर
यानी सरकार की तरफ से, हाँ हाँ, तो ये घर में 10 दिन छोड़ने, 10 दिन छोड़ने के बाद में 7 दिन तक उनको घर में मॉनिटरिंग, क्या 7 दिन बाद वो पूरी तरह कोरोना से मुक्त हो जाएगा?
एग्जैक्ट
कोरोना वापस उस पर अटैक कर सकता है बाद में भी?
या रिकरेंस, ये अगर बीमारी के रिकरेंसेस जो है, ये भी अभी जैसा अभी चाइना में भी नया एपिक से आ रहा है, दूसरा जो फिर से स्पाइक आ रहा है, ऐसे मल्टीपल स्पाइक सेकंड phase जिसको बोलो, या चाइना में जो सेकंड फेज में आ रहा है पेशेंट, इस तरह के मल्टीपल स्पाइक और मल्टीपल इन्फेक्शन हो सकते हैं, क्योंकि वायरस जो है थोड़ा सा अगर म्यूटेट हो जाता है तो उसके शरीर में जो हर्ड इम्यूनिटी आई हुई है पेशेंट को, वो नए वायरस के म्यूटेटेड वायरस के खिलाफ नहीं होती है।
चाइना का सेकंड फेज।
इसलिए अगर नया स्ट्रेन अगर उसको इन्फेक्ट कर रहा है तो उसके साथ उसको फिर से उसी तरह का पेशेंट का कोर्स रहेगा। इसलिए एक बार अगर आपको अगर
नहीं, मेरा पूछने का मतलब ये था कि कोई एक बार यदि कोरोना से संक्रमित हो जाए तो उसको जिंदगी भर सावधानी लेनी पड़ेगी क्या?
जिंदगी भर सावधानी नहीं, एक बार अगर संक्रमित हुआ इसका मतलब उसको दूसरे बार संक्रमण नहीं होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। सावधानी तो पूरे वर्ल्ड को लेनी है, अपने को तो अभी कोरोना के महामारी,
नहीं, जैसे बीच में
कोरोना के जो
मैंने जैसे बीच में सुना था कि भाई एक बार किसी को कोरोना से ठीक कर दिया तो उसका इम्यूनिटी पावर बढ़ जाता, उसका प्लाज्मा चढ़ा देंगे, उसको डबल से कोरोना नहीं होगा, ऐसी बातें थी। किसने बोली मुझे पता नहीं, लेकिन कहीं सुनने में आई थी ये।
नहीं वो, हाँ वो जो मैं बताता हूँ वो डिपेंड।
क्या मैंने अभी अमेरिका में,
बोलिए इमरान।
सर आपका ऑडियो म्यूट हो गया।
हेलो,
हाँ जी
हाँ हाँ, हो गया, चलो।
बोले डॉक्टर साहब।
नहीं आप कुछ पूछ रहे थे बीच में मेरे को, कुछ अमेरिका की बात कर, आपका वीडियो फिर से डिसअपियर।
जी, हाँ, अमेरिका की बात ये कर रहा था, अमेरिका में जो कोरोना पार्टी का एक चरण चल रहा था कि एक बार जिसको हो चुका उसको दोबारा ना हो, इसलिए अगर 60% लोग कोरोना पॉजिटिव रहते हैं और बाकी लोग रहते हैं तो एक एंटीडोज तैयार होता है। ऐसा मैंने कुछ दिन पहले एक न्यूज चैनल में
नहीं, उसको हर्ड इम्यूनिटी बोला जाता है। ये हर्ड इम्यूनिटी का कंसेप्ट क्या है कि अगर आबादी के 80% लोगों को अगर इन्फेक्शन का एक्सपोजर हो जाता है तो आमतौर पे जो उस सोसाइटी में वायरस के अगेंस्ट जो एंटीबॉडीज बने हुए सोसाइटी में, उनको किल करने के लिए समर्थ हो जाते थे, बाकी लोगों को उसका इन्फेक्शन होता नहीं है। उसी तरह से वो महामारी खत्म हो जाती है। जैसा आपने पोलियो का देखा है, जैसा आपने मम्स और मिजल्स का देखा है, लोगों को हर्ड इम्यूनिटी आई है।
पोलियो में
वो हर्ड इम्यूनिटी आइदर इन्फेक्शन होने के कारण हुई है या वैक्सीनेशन के कारण हुई है। जो जैसे अगर 80% लोगों को इन्फेक्शन नहीं होता है, 40% लोगों को इन्फेक्शन होता है, बचे हुए 60% लोगों को अगर इसका वैक्सीन दिया जाएगा, इसका मतलब 100% लोग उस वायरस को एक्सपोज हो चुके हैं, उन लोगों ने अपनी बटालियन तैयार कर ली है वो वायरस के खिलाफ, तो वो वायरस ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा। उसको हर्ड इम्यूनिटी बोला जाता है।
और
और हर्ड इम्यूनिटी, और इस तरह की इम्यूनिटी का प्रयोग बहुत बड़ी मात्रा में स्वीडन में कर रहे हैं। उन्होंने लॉकडाउन न करते हुए सिर्फ सेल्फ डिस्टेंसिंग रखा है और उन्होंने कंट्रीज को लॉकडाउन नहीं किया है। उन्होंने ये बोला कि जिस समय 80% लोग एक्सपोज हो जाएंगे उस समय ऑटोमेटिकली हमको हर्ड इम्यूनिटी आ जाएगी, and in the mean time हम वैक्सीन भी डेवलप कर लेंगे, बच्चे लोगों को वैक्सीनेट करा देंगे, और उससे लॉकडाउन करके इकोनॉमी खराब करने से बजाय हम हमारे मेडिकल सिस्टम को जो सुविधा है उसको अच्छी तरह से बनाते, ताकि जिन जिन लोगों को आईसीयू के एडमिशन की आवश्यकता है, मॉनिटरिंग के एडमिशन की आवश्यकता है, ट्रांसपोर्ट की आवश्यकता है, कुछ हेल्प चाहिए, वेंटिलेटर्स चाहिए,
सर म्यूट हो गया।
तो जो भी मेडिकल एड्स है वो मेडिकल एड्स दे सके, रादर देन इकोनॉमी को खराब करने के बजाय वो चाहेंगे कि लोगों को एक्सपोज हो जाए, सिर्फ सेल्फ डिस्टेंसिंग रखें। Can you hear me?
Yes yes,
हाँ, आ रहे आ रहे।
Yes yes yes,
सेल्फ डिस्टेंसिंग रखेंगे ताकि एक साथ बहुत ज्यादा मात्रा में लोग पेशेंट क्रिएट नहीं होंगे, ताकि मेडिकल सिस्टम पे उसका ये नहीं आएगा, क्या बोलते हैं, लोड नहीं आएगा। और इन the mean time वो मेडिकल सिस्टम अगर उनके इक्विपमेंट्स है, हॉस्पिटल्स है, कॉलेजेस है, वेंटिलेटर्स है, पीपीई किट्स है, जो भी लगना है उनको, डिस्पोजेबल किट्स है या डेथ बॉडीज का जो उनको नियोजन करना है, उन सब सिस्टम को मेंटेन करने के लिए उनको समय मिलेगा और वो सेल्फ डिस्टेंसिंग कराएंगे ताकि इन्फेक्शन का जो स्पीड है वो कम रहेगा और साथ में इम्यूनिटी को भी चालना मिलेगी, काफी सारे लोगों की इम्यूनिटीज डेवलप हो जाएगी। और उस चक्कर में हो सकता है कि बहुत सारे जो सीनियर सिटीजन्स है उनको इन्फेक्शन हो जाए और at the cost of their life बाकी जो यंग जनरेशन है बिलो 50 ईयर्स है उनको हर्ड इम्यूनिटी मिल जाएगी। और इस कंसेप्ट के साथ स्वीडन ने काम किया तो पिछले 3 महीने में उनका अगर कंपैरिजन देखोगे स्पेन, इटली, जर्मनी और ब्रिटेन के साथ, तो डेथ रेट और इन्फेक्शन रेट भी आज स्वीडन का कम है। तो उन्होंने लॉकडाउन न करते हुए अपने इकोनॉमी को बचाते हुए भी इस तरह से थोड़ा सा सक्सेसफुल करके बताया।
और डॉक्टर चौधरी साहब से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं।
बोलिए सर।
डॉक्टर साहब,
हाँ जी,
कोरोना के जो मरीज जो होते हैं, जिनकी सेवाएं दिन रात आपके जैसे कई डॉक्टर्स और नर्सेस की टीम कर रही है, मेरा सवाल यह है कि ऐसे में यदि वो संक्रमण किसी डॉक्टर या नर्स को हो जाता है, अब यदि उनकी किसी दुर्भाग्यवश वो डेथ हो जाती है, तो क्या राज्य सरकार या केंद्र सरकार की तरफ से ऐसा कोई प्रावधान है क्या? क्या उन्हें डेथ होने के बाद में उनके परिजनों को कुछ राशि दी जाएगी?
50 लाख रुपए का स्टेट गवर्नमेंट ने इंश्योरेंस किया हुआ है। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज है या जो उस एरिया में अगर काम करने वाले जो वॉरियर्स है, मेडिकल वॉरियर्स है, उनके नाम से 50 लाख का इंश्योरेंस वो निकालते हैं। अगर ऐसा कुछ अनफॉर्चुनेट इवेंट होता है तो 50 लाख का धनराशि उनको इंश्योरेंस की तरफ से होता है। और अगर दरमियान, सॉरी, मीडिया के बारे में मैंने
मीडिया के लिए कुछ प्रावधान है? मीडिया के लिए कुछ प्रावधान है?
मीडिया के लिए अभी दिया हुआ है, मीडिया को सरकार को भी दिया हमने, जावड़ेकर साहब को भी दिया, यहाँ से पूरी एक एप्लीकेशन भेजी है बना के पूरी अमरावती से पालक मंत्री के थ्रू, यशोमती के थ्रू भेजी हुई है।
कुछ
उनका रिप्लाई आने का है, क्योंकि उतने ही निस्वार्थ भाव से मीडिया भी काम करता है, लेकिन वो वहां तक बात पहुंची है। अब देखिए क्या होता है उसमें आगे।
100% मीडिया भी अपना बहुत ही ताकत से लगे हुए अवेयरनेस डेवलप कर रही है, इंफॉर्मेशन बिल्डअप कर रही है और इंफॉर्मेशन पास ऑन कर रही है ताकि लोग रिपीटेडली उनके दिमाग पे बम्बार्डिंग करने के बाद ये प्रिकॉशंस ले रही है।
इसके
तो इसमें मीडिया का रोल तो बहुत अहम है, इसमें कोई दो मत।
इस बारे में आलोक भाई ज्यादा अच्छा बता सकेंगे क्या इसका इम्प्लीमेंटेशन होगा या नहीं, क्योंकि दिल्ली में भी मंत्रालय में काफी उनके मीडिया में संबंध है।
आलोक भाई
नहीं, ये आपने जो पत्र भेजा है इस पे ऑलरेडी चर्चा चल रही है उस पे, और इसके ऊपर निर्णय जल्द से जल्द आएगा, क्योंकि मुंबई में भी काफी पत्रकार संक्रमित हो गए थे, हम लोगों ने देखा, और स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से भी एक रिप्रेजेंटेशन गया है, मुंबई से भी एक रिप्रेजेंटेशन गया है जावड़ेकर जी के पास में, और हम लोग भी, जावड़ेकर जी अभी पूना में जब आने वाले हैं, पूना आएंगे, तो हम लोग भी इस दिशा में आप मुझे पत्र भेजिएगा, तो हम लोग भी यहाँ मिल से उनसे बात चर्चा करके आप लोगों को उसके बारे में।
जी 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 जी।
जी। और अगर संक्रमण की बात की जाए कोविड योद्धाओं की, तो पुलिस डिपार्टमेंट के 1100 के आसपास संक्रमित हो चुके हैं। क्या कारण है सर इसका? आलोक जी आपसे भी मैं जानना चाहूंगा और अविनाश सर जी भी, अविनाश सर आपसे भी जानना चाहूंगा।
नहीं, वो it's very सॉरी, हाँ, ये मैं बहुत ही it's a very serious matter of concern, क्योंकि जिस तरह से उनको प्रोटेक्टिव किट्स के साथ लड़ने के लिए भेजना चाहिए उस तरह से वो इक्विप नहीं होते। जब बड़ा सा क्राउड जमा होता है उनको खुद का प्रोटेक्शन करने के लिए इवन N95 mask भी नहीं होते। उनको बेसिकली 2-3 इक्विपमेंट्स की बहुत आवश्यकता है। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि उनको कोई वो हसमत सूट देना चाहिए, यानी जो प्रोटेक्टिव किट में उनको जो रिक्वायरमेंट है मिनिमम उनको ग्लोव्स होने चाहिए, उनको फेस शील्ड जो है वो अतिशय आवश्यक है, और N95 mask उनके लिए बहुत जरूरी है। उनके लिए एक स्पेसिफिक एक्रिलिक के जो गॉगल्स है वो भी देना उनको जरूरी है, क्योंकि कोई अगर उनके चेहरे पे खांसता है, थूकता है, तो उनका चेहरा प्रोटेक्ट करना अति और बहुत इंपॉर्टेंट है। उनको सांस के माध्यम से जो इन्फेक्शन हो रहा है उसके लिए N95 mask उनको देना बहुत जरूरी है। और उनके हेल्थ, वो जो एक्सेसिव स्ट्रेस ना हो, एक्सेस वर्क ना हो, 6 घंटे के ऊपर उनको ड्यूटी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जितना स्ट्रेस रहेगा, जितना एक्सर्शन रहेगा, उतना इम्यूनिटी कम रहेगी, और जितना इम्यूनिटी कम रहेगा उतना इन्फेक्शन के चांसेस ज्यादा रहेंगे। तो ये उनके लिए एक सीरियस मैटर है, बहुत पुलिस सफर हो रहे हैं और ये चिंता का विषय है। उसके लिए एक स्वाभाविक कोई नीति अपनानी चाहिए, कुछ मोड ऑफ ऑपरेंटी होनी चाहिए। और मेरे को लगता है कि जिस तरह से डॉक्टर लोगों के लिए नीतियां बन रही है, जिस तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव क्लास के लिए फैसिलिटीज उपलब्ध कर रही है गवर्नमेंट, पॉलिटिशियंस के लिए जो सिक्योरिटीज कर रही है, उस तरह से पुलिस डिपार्टमेंट भी उतना इम्पोर्टेंट है, जिनको अपन ने आज के तारीख में उनका ये लेना, कॉग्निजेंस लेना बहुत जरूरी है। वरना क्योंकि ये जो लड़ाई है ये 1-2 महीने की लड़ाई नहीं है, अपनी गलत फहमी में है, इसके साथ अपने को जीना है। आने वाला पूरा एक साल ये इस तरह के हादसे होते रहेंगे, कम ज्यादा होते रहेंगे, इंसिडेंस कम होते रहेगा, कॉम्प्लिकेशंस कम होते रहेंगे। पर ये बिल्कुल कतई मत समझिएगा कि आने वाले जुलाई में या अगस्त में ये बीमारी खत्म हो जाएगी, क्योंकि अभी वैक्सीन आने के लिए समय है। जब तक कि वैक्सीनेशन होता नहीं है पूरा, तब तक कि हर्ड इम्यूनिटी डेवलप होगी नहीं, और जितना कम इन्फेक्शन होते रहेंगे उतनी मॉर्टेलिटी भी बढ़ती रहेगी। आज बम्बई के हालात भी देखिएगा आप, आउट ऑफ कंट्रोल चले गया है। काफी शहर है जो अभी ग्रीन जोन में आ गए है, और ऐसे बहुत सारे सिटीज भी है जो ऑरेंज टू रेड शिफ्ट हो रहे हैं, ऑरेंज टू रेड भी शिफ्ट हो रहे हैं। जैसे हमारा अमरावती एक जमाने में, एक समय में ऑरेंज में था, अभी रेड में चले गया है।
तो वो अपने को कुछ स्ट्रेटेजीज डेवलप करनी पड़ेगी, पॉलिसीज थोड़ी सी चेंज करनी पड़ेगी। और जिस तरह से अपन सैम्पलिंग कर रहे हैं, सैम्पलिंग के भी मैं समझता हूँ कि उसका अपना अहम इंपॉर्टेंस है। सैम्पलिंग को कम करा के, कम केसेस नोटिफाई करके अपन सिर्फ उस बीमारी को दबा रहे हैं, बीमारी को खत्म नहीं कर रहे। जिस तरह से बाकी कंट्रीज में, इवन इटली के दो अगर तो प्रोविंस देखोगे तो दोनों प्रोविंस में अलग तरह की स्टडीज हुई है। एक प्रोविंस ने आपको देखा कि बहुत सारा घर घर जाके उन्होंने सर्वे किया, घर घर जाके टेस्ट किए और उस एरिया में पता चला कि इन्फेक्शन का रेट तुरंत कंट्रोल हो चुका था। इवन केरला का भी मॉडल देखिए, केरला भी जो सक्सेसफुल बना है, not because कि वो बहुत अवेयर है, और उनका जो मोड ऑफ ऑपरेंडी था यही था कि मैक्सिमम टेस्ट करे, लोगों का सैंपलिंग ले और उस तरह से अच्छी तरह से क्वारंटाइन करा के सेल्फ डिस्टेंसिंग के लिए उनको प्रमोट करे।
model अच्छा।
कंट्री स्टेट थोड़ा छोटा जरूर है पर बहुत जल्दी उन्होंने काबू पा लिया बीमारी पे और मुझे लगता अपन ने उसको
नहीं
इमरान जी,
थोड़ा फॉलो
डॉक्टर साहब पॉपुलेशन का तो फर्क सब जगह कर गया। इटली के पॉपुलेशन हम भारत से तुलना नहीं कर सकते। केरला बहुत छोटा सा राज्य है, विदर्भ से भी शायद छोटा है, उनको कंट्रोल करने में और बाकी स्टेट को हम यदि बॉम्बे की बात करें, बॉम्बे में एक अगर अकेला धारावी ऐसा है कि पूरे भारत को आज हिला के रख दिया उसने। तो पॉपुलेशन का और वहां पे जो
साहब अभी मेरे सिस्टर से बम्बई आधे घंटा पहले बात हो रही थी। लॉकडाउन नाम के जो कंसेप्ट है हार्डली 50% लोग फॉलो कर रहे हैं। बॉम्बे की बात कर रहा हूँ, आज भी लोगों को उतना सीरियसनेस नहीं है। जो फेसबुक में और व्हाट्सएप पे जो इमेजेस आ रही है नरीमन पॉइंट की और स्ट्रीट की, वो उसी स्ट्रीट के लिए मर्यादित है। इंटीरियर में अगर बॉम्बे में जाओगे, झोपड़पट्टी में जाओगे तो वहाँ सेल्फ डिस्टेंसिंग का कोई स्कोप भी नहीं है और हो भी नहीं रहा है। अभी जितने मजदूरों का प्रॉब्लम
नहीं, ये तो सभी जगह, ये तो अमरावती में भी देख रहे हैं ना हम, अमरावती में भी कुछ जगह देखिए डिस्टेंसिंग नहीं है।
नहीं, चंदू अमरावती में उस हिसाब से सेल्फ डिस्टेंसिंग सब्जी मंडी छोड़ के बाकी जगह अच्छी तरह से लोगों ने फॉलो किया।
हाँ
सिर्फ सब्जी मंडी जो है वहीं ये थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ, उसको भी अपन ने आज सॉल्व।
नहीं, वो तो बंद कर दिया ना, सब्जी मंडी का तो कर लिया, सब्जी मंडी जो सबसे थी अपने आप में बहुत जल्दी कंट्रोल कर लिया उसका।
हाँ, अभी उसको आप सब्जी मंडी का तो बेस्ट रोल मॉडल वर्धा है। आप वर्धा की सब्जी मंडी का मॉडल देखिएगा कितना सुंदर बनाया उन्होंने।
हाँ,
उन्होंने सैनिटाइजर से लेके तो कस्टमर के लिए बैठने के लिए सुविधा से लेके तो दो सब्जी के दुकान के बीच का डिस्टेंस से लेके तो एंट्री तक के उन्होंने जो फॉलो किया वो भी एक बहुत अच्छा रोल मॉडल है। मेरे को लगता है इस ऐसे जहां जहां अच्छी घटनाएं हो रही है उन लोगों उस चीजों को समाज ने भी और एडमिनिस्ट्रेशन ने भी एक्सेप्ट करना चाहिए और फॉलो करना चाहिए।
एक्सेप्ट करना चाहिए।
मास क्वारंटाइन का
नहीं ये हो रहा है। इमरान जी, आपने जो प्रश्न पुलिस से रिलेटेड पूछा था, 1100 पुलिस <clears throat> वाले संक्रमित हो चुके हैं, जिसमें से 300 के लगभग पुलिस अधिकारी है।
जी।
जो डॉक्टर साहब ने जो चार चीजें बताई हैं, वो चारों चीजें मुंबई और पुणे में फॉलो नहीं हो पा रही है। हैंड ग्लोव्स नहीं है, मास्क नहीं है, और ये जो चीजें हैं, यही चीजों के कारण ये आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। मालेगांव में हमने देखा कमिश्नर को ये फैल चुका है, commissioner level, IAS officer level पे ये फैल, तो उसका कारण यही चीजें हैं। ये चार चीजें जब तक इम्प्लीमेंट नहीं होगी सरकार की ओर से, तब तक के तो ये बढ़ेगा। और इसलिए मुंबई में
पब्लिक को भी अवेयर करना पड़ेगा, पब्लिक को भी अवेयर करना पड़ेगा, पब्लिक को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है।
देखो, दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट
सरकार को सख्ती करनी पड़ेगी, पब्लिक को मानना पड़ेगा।
चंदू, वो 2 दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो पोस्ट किया था, वो वीडियो में कितना सुंदर सा एलेबोरेशन था। जो N95 mask जिसको बोलते हैं आज के तारीख में इस इन्फेक्शन के लिए कारगर साबित हो रहा है, उसका टेंडर निकालने से लेके कॉस्टिंग की जो बात आई हुई थी, तो मार्केट में जैसा N95 की डिमांड बढ़ गई है, हमारी फार्मासिस्ट कंपनी है, हमारी शॉप जिन्होंने 15 रुपए में जो मास्क खरीदा उसको 200, 250, 300 रुपए में बेच रहे हैं। ये अपनी संवेदना देखिए, क्या संवेदना है।
यहाँ के
नंबर 2, ये सब चीजें गवर्नमेंट इसेंशियल कमोडिटीज के अंदर कंट्रोल कर सकती है, क्योंकि मुंबई महानगर पालिका ने जब टेंडर निकाला था उनका परचेसिंग रेट था 17 रुपए। जब एनजीओ उनको खरीदने के लिए उस कंपनी के तरफ में अप्रोच करते हैं तो वो उनको रेट कोट करते 100 रुपए और निगोशिएशन के बाद 75 रुपए। और कुछ कुछ मार्केट में वही फार्मा के लोग जो है, दुकानदार जो है या स्टॉकिस्ट लोग है, वो उनको बोलते हैं कि इसको 10,000 के ऊपर आप बेचिए मत, बाकी का माल हम खरीद लेंगे और आपको 10 रुपए बढ़ा के दे देंगे, क्योंकि उसको हम 200 रुपए में बेचेंगे। तो ये मानसिकता को भी समझने की बहुत जरूरी है। और इस समय
यानी आर्टिफिशियली शॉर्ट बना के रखना है ताकि मार्केट में उसकी डिमांड बढ़ जाए और बढ़ जाए।
एग्जैक्टली डिमांड बढ़े।
नहीं, इस पे तो सबसे पहले गवर्नमेंट ने इस पे तो कंट्रोल करना ही चाहिए। नहीं हो तो गवर्नमेंट ने खुद ने मास्क खरीद के मार्केट में बेचना चाहिए, क्योंकि
ये वीनस नाम की जो कंपनी मैं आपको कोट कर रहा हूं, उनके कंपनी के माध्यम से ये जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट का जो पूरा निकाला, उन्होंने 18 रुपए का कोटेशन बना के बृहन मुंबई महानगर पालिका को सप्लाई करने का कोटेशन दिया और वो रेट में वहां सप्लाई करने वाले थे। जैसे डिमांड बढ़ रही है उसी गोडाउन में लाखों के संख्या में मास्क पड़े हैं, पर कोई एनजीओ अगर उनको मांगती है तो बोलते हैं हम आपको सिर्फ 500 दे सकते हैं, हम आपको 1000 दे सकते हैं, 2000 दे सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं दे सकते, क्योंकि इनका पूरा जो सेटिंग है, ये सेटिंग मार्केट की जो पोजीशन है उसके देखते हो रहा है। तो इस इसेंशियल कमोडिटीज के अंदर ऐसे कंपनीज के ऊपर फोर्सफुल एक्ट अप्लाई करा के, जैसे आज इसेंशियल कमोडिटीज एक्ट के अंदर सरकार कोई भी हॉस्पिटल, कोई भी इंस्टीट्यूट या कोई भी होटल को टेक ओवर कर सकती है, उसी तरह से कंपनी को टेक ओवर करा के भी उनको फोर्स करा सकती है कि इसको ऊपर आप मास्क प्रोडक्शन करना है आपको कंपलसरी और आपको यही कॉस्ट में बेचना, इस तरह के कंपल्शन आप ला सकते हैं। सिर्फ ये निश्चय और एक political will होनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत इसेंशियल है। आज N95 mask हर पुलिस के जेब में कम से कम 5 उसके जेब में होने चाहिए मास्क। अगर गलती से मास्क डिस्ट्रॉय होता है, गलती से मास्क गीला होता है, गलती से मास्क घर पे भूल जाता है आदमी, या कहीं मिसप्लेस होता है भागदौड़ में, तो उसके पास एक इसेंशियल जेब में एडिशनल होना चाहिए, उसके परिवार के लिए भी होना चाहिए।
क्या
तो आ जाए कम से कम।
डॉक्टर साहब ये सारी यूज एंड थ्रो वाली चीजें है, क्या लगता है आपको इसमें प्रोडक्शन में सब्सिडी गवर्नमेंट ने देनी चाहिए? बाकी जगह इतना बजट और इतना ये कर रही है, इसमें भी करके N95 भी 10 रुपए 15 रुपए से ऊपर रिटेल कॉस्ट नहीं होनी चाहिए इसकी, ताकि हर व्यक्ति जेब में लेके उसको, जैसे आप बता कि 5 लेके घूमना चाहिए, 5 लेके घूमना चाहिए।
100% देनी चाहिए, 100%। तो साहब वही बोल रहा हूँ, इसकी प्रोडक्शन कॉस्ट ही,
यदि दिन भर में 200 रुपए के 5 मार्क्स 1000 रुपए मार्क्स में लगा देगा तो कहां से ड्यूटी करेगा वो?
मैं वही बोल रहा हूँ कि ये इसकी
N95 में 15 रुपए से ऊपर कॉस्ट नहीं जाना चाहिए उसकी मैक्सिमम MRP।
प्रोडक्शन कॉस्ट ही उसकी 15 रुपए है और गवर्नमेंट को मालूम है क्योंकि वही कंपनी ने कोट किया हुआ है कि हमको 17.5 रुपए में हम आपको सप्लाई कर सकते हैं, इसका मतलब 17 रुपए के नीचे उसकी कॉस्ट है, तो गवर्नमेंट ने उसको कैप कर देना चाहिए।
5 रुपए गवर्नमेंट ने सब्सिडी दे दी, 15 रुपए में रिटेल में बिक सकता है वो,
एनजीओ ने खुद ये बोला कि भाई आपको 15 रुपए मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, हम 40 रुपए में खरीदने के लिए तैयार है, उसके बावजूद भी वो बोलते कि हम आपको 10,000 मास्क के ऊपर नहीं दे सकते, हमारा पोटेंशियल नहीं है, जबकि गोडाउन लबालब भरे हुए हैं। तो इस तरह की सिचुएशन, और इसमें जब कंप्लेंट होती है कमिश्नर के पास तो कमिश्नर बोलते हैं हम कुछ नहीं कर सकते, अगर आज हम उनको टॉर्चर करेंगे तो बाकी का मैन्युफैक्चरिंग भी वो बंद करेंगे, हमको रॉ मटेरियल हमको मिलेगा नहीं।
नहीं, इसमें अब सोल्यूशन डॉक्टर साहब, इसमें
अगर इस तरह से अगर, हाँ एग्जैक्टली इस तरह के अगर सरकार इन चीजों इन लोगों
नहीं तो ब्लैकमेलिंग होगी ना, ब्लैकमेलिंग होगी ये तो।
इस सरकार के
को
नहीं,
पास भी
सुनेंगी, मानेंगी,
सरकार ने नहीं दबना चाहिए ना। नहीं, यदि आप
डील कर सकती है,
2 दिन पहले नरेंद्र मोदी जी ने कहा था कि भारत 2 लाख मास्क डेली बनाता है, मैन्युफैक्चर करता है, करना शुरू कर दिया है।
मैन्युफैक्चर कर सकते। गडकरी साहब का खुद का स्टेटमेंट था, कोई बोले तो मैं 1 लाख मैन्युफैक्चर करने की मेरे में पर डे के पोटेंशियल है, लोग मेरे को डिमांड करें मैं उस तरह से अरेंज कर सकता हूँ। पर कहाँ दिक्कत होती है मेरे को समझता नहीं कि इस तरह से मार्केट क्यों हावी हो जाता है, लोगों की संवेदना कहाँ मर जाती है। ये कैलामिटीज जो है ये इतनी, ये कोई एक फैमिली के लिए, एक रिलीजन के लिए नहीं है, ये पूरी कैलामिटी पूरी सोसाइटी के लिए, वर्ल्ड के लिए। आज अपन अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर नहीं समझ सकते तो निश्चित तौर पे कब समझेंगे भाई। तो मेरे को लगता है डॉक्टर लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी डॉक्टर पूरे कर रहे हैं, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि खुद होके वो भी बोले कि हम हमारे प्रोफेशन में ऑनेस्ट रह के इस तरह का जो हमारा जैसे कंट्रीब्यूशन होता है हम मैक्सिमम प्रोडक्शन करेंगे। इवन आप सैनिटाइजर के बाद देखिएगा, जो सैनिटाइजर की कीमत 25 या 30 रुपए कीमत थी, वो सैनिटाइजर तुमको 400-500 रुपए में भी मिल नहीं रहा था, ऑनलाइन भी वैनिश हो गया था।
वो आ गया है कंट्रोल में आ गया है।
और जबकि फिर जो बाकी के पैरेलल एजेंसीज सक्रिय हो गई, all of a sudden market में फिर वही सैनिटाइजर जिसका 500 ml का वॉल्यूम है 110-120 रुपए में आ गया, ऑटोमेटिकली वो कड़ी टूट गई, ब्रांडेड भी फिर सैनिटाइजर्स आ गए। तो कहने का मतलब ये है कि हाँ जी,
डॉक्टर साहब, यही चीज N95 mask में भी हो रहा है। अभी काफी मैन्युफैक्चरर्स अब इसमें आ गए हैं और अभी मैं दिल्ली का टेंडरिंग, हिमाचल का और झारखंड का देख रहा था, तो ये कॉस्ट 13 रुपए पे आ गई है डॉक्टर साहब, आपकी जानकारी के लिए।
हाँ जी, देखिए ना बॉस, तो ये अगर 13 रुपए अगर कॉस्ट है सप्लाई की, तो आप 300 रुपए कहाँ बॉस, 300, 350, 400 रुपए में मास्क लोगों को डरा के आप बेच रहे हो, लोगों के भावना के साथ खेल कर रहे हो।
ये 13 रुपए आ गई है।
तो मेरे को लगता है इस पे गवर्नमेंट ने तुरंत कुछ न कुछ इमीडिएट एक्शन लेने चाहिए, और साथ में एक्शन लेके नहीं, इसको अवेलेबल भी करना चाहिए। और स्पेशली ये जो पैरामेडिकल वर्क, जो वॉरियर करके जो शब्द जिनके लिए लगा है, चाहे वो सफाई कामगार हो, चाहे पुलिस कामगार हो, पैरामेडिकल वर्कर हो, डॉक्टर्स हो, इन सब लोगों के लिए इसकी उपलब्ध अवेलेबिलिटी के लिए कोई क्वेश्चन मार्क नहीं होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इसके लिए जो फंड्स है तुरंत अलॉट होने चाहिए और तुरंत इस तरह की अवेलेबिलिटी एश्योर्ड करना चाहिए।
सर, डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, मेरा एक
कंक्लूजन पे आना चाहिए, कंक्लूजन पे आना चाहिए अब।
चंदू भाई एक जानकारी,
आखिरी मेरा सवाल,
हाँ
डॉक्टर साहब,
सर जी,
हेलो डॉक्टर साहब, क्या आप मेरी आवाज सुन पा रहे हो?
बोलो बोलो,
हाँ जी, हाँ जी, कंफर्टेबल।
हाँ चौधरी साहब, ये ऐसा कहा जाता है कि prevention is better than cure, मगर अफसोस कि केंद्र हो या राज्य सरकार, जिस प्रकार से जो पीपी किट या फिर N95 जो मास्क की बात है वो देने में पूरी तरह से असमर्थ दिखाई देती है। क्या यही कारण है कि कोरोना वायरस का प्रकोप दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहा है?
नहीं नहीं नहीं, एक किट अवेलेबिलिटी ये आप जब कोरोना वायरस के सीधा स्टेटअप पे कांटेक्ट में आते हैं उन लोगों के लिए जो कैटेगरी 3 के जो वॉरियर्स है, जिनको डायरेक्टली हॉस्पिटल में काम करना है, जो संक्रमित पेशेंट, जो डिफाइंड पेशेंट्स है, उनके साथ काम करना है, उनके लिए पीपीई किट का सवाल उठता है। संक्रमण का और पीपीई किट का कोई सीधा संबंध नहीं है। संक्रमण तो सोसाइटी से हो रहा है, संक्रमण तो तुम्हारा जो डिस्टेंसिंग नहीं प्रॉपरली हो रहा है, तुम्हारे हाइजीनिक हैबिट्स अच्छी तरह से नहीं, प्रिकॉशनरी मेजर्स नहीं ले रहे, हैंड वॉशिंग नहीं हो रहा है, जिस तरह से सोसाइटी की जो निग्लिजेंस है वो हो रहे है। अगर एक आधा आइडेंटिफाई हो रहा है पेशेंट, उसके फैमिली कोऑपरेट नहीं कर रहे, उनके जो ट्रेसिंग नहीं हो रहा है, इस तरह से संक्रमण फैलते जा रहा है। संक्रमण के लिए पीपीई किट रिस्पॉन्सिबल है, ये बिल्कुल ही कतई नहीं है। PPE kit is restricted to the hospital and paramedical worker. जो सोसाइटी में जाके काम कर रही है पैरामेडिकल वर्कर, उनके लिए पीपीई किट की आवश्यकता है। जनरल मासेस के लिए पीपीई किट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। सिंपल 3 लेयर मास्क, 3 लेयर मास्क,
लेकिन डॉक्टर साहब वो भी अवेलेबल नहीं है ना डॉक्टर साहब, वो भी हॉस्पिटल में अवेलेबल नहीं है।
3 लेयर नहीं तो साहब ऑल ऑफ ए सडन इसकी डिमांड बढ़ने से, रिक्वायरमेंट ज्यादा आने के कारण ये जो इम्बैलेंस हुआ है सप्लाई एंड डिमांड का, वो अभी काफी जगह अभी ये किट्स अवेलेबल हो चुकी है।
जी
अभी वो जो लगातार अपन जो चिल्लाए जा रहे हैं, अब बॉम्बे में क्या है, इसकी रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा है, क्योंकि इस वंस यूज एंड थ्रो वाला काम है। दिन भर में जितने लोग एंटर करेंगे, जितने लोग बाहर जाएंगे, उसी के साथ किट भी डिस्पोज करनी पड़ रही है, तो उसका रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा है। और वो रिक्वायरमेंट को पूरा करना मेरे को लगता है बहुत बड़ा बजट का काम नहीं है, और ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उनकी नैतिक जिम्मेदारी भी है।
वो हो जाएगा।
You cannot play with anybody's life, government की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो उन्होंने निश्चित तौर पे, और एनजीओ भी काफी सारे अभी आगे आ चुके हैं, फार्मा इंडस्ट्रीज आगे आए, वो भी पीपी किट गवर्नमेंट को डोनेट कर रही है, कोई हॉस्पिटल को डोनेट कर रही है, डॉक्टर लोगों को डोनेट कर रही है, आईएमए ने भी अपने फंड्स रेज किए हैं, वो भी पीपीई किट खरीदे जा रहे हैं। तो ये इस तरह से पीपीई किट का मेरे को लगता है सवाल बहुत बड़ा नहीं रहेगा, वो सॉर्ट आउट होगा। अपने को अभी भी लॉकडाउन को जो भी अभी आज 10-15 दिन बचे हुए उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा, ताकि अपना जो ग्राफ है उस ग्राफ की स्पीड को अपन कंट्रोल कर सके। In the mean time vaccine introduce हो जाएगा, in the mean time herd immunity आ जाएगी, इन the mean time अपना हेल्थ बैकअप जो है स्ट्रांग हो जाएगा और लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ेगा और साथ में अपनी इकोनॉमी को भी चालना मिलेगी, ताकि ये सब चीजें चारों चक्के जो है अपनी तरफ से फिर से रास्ते पे दौड़ना चालू करेंगे। क्योंकि कोरोना के साथ तो अपने को आगे का 1 साल 2 साल हो सकता है 3 साल भी काम करना पड़े। ऐसे स्पोरेडिक केसेस डिटेक्ट होते रहेंगे, आते रहेंगे, हॉस्पिटल के एम्प्लॉयज इन्फेक्ट होते रहेंगे, सोसाइटी में भी केसेस आइडेंटिफाई होंगे, इनके साथ ही अपने को रहना है। और WHO ने ये वार्निंग दे चुके हैं कि जब तक के अच्छी कारगर वैक्सीन इंट्रोड्यूस नहीं होती।
एक जानकारी अभी एक और आ रही है कि ऑक्सीजन सिलेंडर जो हॉस्पिटल में यूज होते हैं, तो गवर्नमेंट ने अभी जो इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन सिलेंडर है उनको भी परमिशन दे दी है कि वो हॉस्पिटल में इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन सिलेंडर मॉडिफिकेशन के साथ में यूज कर सकते हैं।
हाँ जी,
तो इसमें दो चीजें हैं,
उसमें कोई हाँ जी बोलिए ना,
कि गवर्नमेंट का एक नया सर्कुलर अभी अभी जस्ट आया है, उसके अनुसार ये कहा गया है कि 10% हॉस्पिटल का मार्केट है ऑक्सीजन सिलेंडर का और 90% इंडस्ट्रियल मार्केट है। तो गवर्नमेंट की इन मैन्युफैक्चररों के साथ एक मीटिंग हुई और मीटिंग में ये निर्णय हुआ कि oxygen cylinder, industrial oxygen cylinder को अगर आप हॉस्पिटल ऑक्सीजन सिलेंडर में कन्वर्ट करना है, उसका जो भी चार्ज होगा तो 1000 रुपीज जो चार्ज है वो गवर्नमेंट पे करेगी।
गवर्नमेंट पे कर।
और उसके कारण और जो नए मैन्युफैक्चरर है उनको भी गवर्नमेंट ने ऐसे इंस्ट्रक्शन दे दिए हैं। तो आज की तारीख में हमारे देश में 350 ऑक्सीजन सिलेंडर हम लोगों के पास अवेलेबल है और जो इंडस्ट्रीज जो हैं वो इंडस्ट्रीज जो 3-4 मैन्युफैक्चरर हैं उनको ये बताया गया है, तो उन्होंने ये एश्योरेंस दिया है कि 85,000 पर मंथ ऑक्सीजन सिलेंडर वो लोग मैन्युफैक्चर करके देश को देने के लिए तैयार
यानी कुछ तो कुछ सुविधा इसमें होते जा रहे।
Okay, that's a good news, that's a good news.
संजय भाई, आखिरी अब कंक्लूजन में आपको कुछ कहना है, क्योंकि अब अपने इसको अब हो रहा टाइम हो रहा है अपना।
नहीं तो इस
बिल्कुल बिल्कुल सही बात फरमाया आपने।
जी
बस मेरा आखिरी यही कहना है कि जिन लोगों की कोरोना से जो मरीजों की जो मौत होती है, आखिरकार कुछ उनका जो आखिरी में किसी को शमशान भूमि में लिया जाता है, उनके धर्म के अनुसार जो कामकाज हो रहा है, क्या इसके ऊपर मैं क्या कहना चाहोगे? धर्म कहीं आड़ा आ रहा है क्या? ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि बाधा बन रहा है क्या धर्म?
नहीं, धर्म बोलिए चंदू।
नहीं, कहीं ऐसा कोई ऐसा कहीं अभी तक ऐसा सुनने में नहीं आया कि अंतिम संस्कार में किसी को कोई प्रॉब्लम गए। रूटीन में जो चल रहा है चल रहा है, उतना बहुत ज्यादा अपने यहाँ पे अभी ऐसा रिस्ट्रिक्शन भी है, बॉडी सभी परिवार वालों को सुपुर्द कर दी जा रही है। हम यदि अमरावती विदर्भ की बात देखते हैं, बाकी और पूरे देश की बात का पता नहीं, लेकिन कहीं ऐसा मुझे लगता नहीं प्रॉब्लम गया करके। कहीं आपको सुनने में आया ऐसा, आपने प्रश्न उठा तो आपके दिमाग में?
हम
नहीं, कुछ कुछ जगह ये प्रॉब्लम आया है शुरू में।
बिल्कुल डॉक्टर अविनाश चौधरी साहब को हम पूरे INBCN के तमाम दर्शकों की ओर से सलाम करते हैं और यही दुआएं करते हैं और यही दुआएं करते हैं कि सर आप हिमालय की है पुकार, बहादुरो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो, आगे सबसे हो चलो।
आलोक सर कुछ बोलना चाह रहे थे। आलोक सर कुछ बोल रहे थे,
और इसी के साथ और भी पैनल के लोग हैं, आपसे बातचीत करेंगे।
आलोक जी कुछ बोलना, आलोक जी बोलना है आपको कुछ?
आलोक जी कुछ बोल रहे थे,
नहीं, मैं वही कह रहा था कि जो आपने जो मुद्दा उठाया था चंदू भाई, तो ये शुरुआत में ये हुआ था कि जब
शुरुआत में हुआ था जी।
डर ज्यादा था तो उस समय डेड बॉडी नहीं ले रहे थे लोग। इंदौर की एक घटना है, मुंबई की एक घटना है, पूना की एक घटना है, 3-4 जगह ऐसी घटनाएं आई थी, लेकिन उसके बाद नॉर्मलाइज हो गया है।
जी। सही।
अब इस प्रकार का ऐसा कोई मुद्दा नहीं।
ऐसी स्पोरेडिक इवेंट्स है जहाँ लोग डेड बॉडीज को एक्सेप्ट नहीं कर रहे और गवर्नमेंट बोलती कि ठीक है हम इसका डिस्पोजेबल कराएंगे, पर मैक्सिमम जगह तो लोगों का कुछ ना कुछ इमोशनल अटैचमेंट है। अंतिम क्रिया जिस तरह से अपने अपने रिलीजन में करते थे उस तरह से नहीं हो पा रही, क्योंकि वो डेड बॉडी खोलने की इजाजत नहीं है। जो शीट में उसको रैप किया जाता है, जो बैग में उसको रैप किया जाता है, उसके लिए वो लिमिटेशन है कि उसको आप फिर से नाला धोला नहीं सकते या जो अपनी अंतिम क्रिया नहीं कर सकती उसको एक तो डायरेक्टली बरीड किया जाता है, इसको जलाया जा सकता है। अपने अपने रिलीजन्स के साथ ही ये सब चीजें हो रही है। सिर्फ इतना एक ही मिनट के लिए बोलना चाहूंगा, ये कोई रिलीजियस्टिक अप्रोच नहीं है, पर जलाने के बाद 100% उस वायरस का डिस्ट्रॉय हो रहे हैं। तो काफी जगह ऐसा भी हुआ है कि कुछ मुस्लिम बॉडीज के लोगों ने भी इसकी इजाजत दिया है कि ठीक है, अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई हमारे यहाँ अभी इसमें जगह नहीं है और इसको हिंदू संस्कृति के हिसाब से अगर जला दिया जाए तो वो भी जला रहे हैं। कुछ जगह पर ने देखा है कि हिंदू बॉडीज के लिए कंधा देने के लिए कोई लोगों ने नहीं तो मुस्लिम लोगों ने भी कंधा दिया है। तो इस तरह के हार्मोनी और अंडरस्टैंडिंग अभी लोगों में डेवलप होते जा रहा है।
वो चल रही।
जिस तरह के अभी काफी सा
लेकिन जलाने का भी जो प्रोसेस है, जलाने का भी जो प्रोसेस है वो अभी जो गैस चैम्बर में सेफ है, गैस चैम्बर का ज्यादा सेफ है,
बेसिकली ये गैस के अंदर जलाना ज्यादा बेटर है। गैस चेम्बर और electric furnace is better than all, उसमें फिर से Contamination होने की पॉसिबिलिटी जीरो हो जाती
better better, always better.
चलो आज के
चंदू जी, ये तमाम बातें सुना, क्या कहना चाहोगे, किस प्रकार से आज के कार्यक्रम का समापन करना चाहोगे?
नए कार्यक्रम बहुत अच्छा है। इस कार्यक्रम में मैं चाहूंगा कि कंटिन्यू हम लोग ये कार्यक्रम करें। हमारे ये सब मित्र परिवार है जितना भी आज जुड़ा हुआ है, हम साथ में और भी लोग जुड़ेंगे। हमारे पैनल के समझो लोग हैं पूरे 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 अपने सिटीज और INBCN के तरफ से रह गए और बहुत अच्छा एक हेल्थी डिस्कशन रहा। कहीं पे भी हम नेशनल एंकर सरीके किसी पे हावी नहीं हुए और ना ही हमको कहीं हावी होना है। बोलने वाले को पूरा मौका देना, आगे जिसको जो बोलना उसकी बात रखना है। हो सकता है हमारे विचारों में मतभेद हो सके, लेकिन उनके भी विचार फॉलो करने वाले कई लोग रहेंगे, हमारे विचार फॉलो करने, विचारों का कम से कम आदान प्रदान पूरा होना चाहिए और आज हमने वो होने दिया और इसी प्रकार हमारा ये कार्यक्रम चलता रहेगा। आप सभी लोगों ने इसमें भरपूर योगदान दिया, सभी मित्र परिवार से, इसलिए आभार हम किसी का मानेंगे, धन्यवाद देंगे, क्योंकि आपका सबका अपना चैनल, जो भी यहाँ पे अभी लोग हैं सब अपने चैनल के हैं पूरे के पूरे। तो बस ये कार्यक्रम ऐसे ही चलता रहे। एक छोटा सा प्रयोग हम लोगों ने एक जो मोदी जी का एक अभी नया चला लोकल वोकल, ये हमारा लोकल ही एक उसका ही एक वोकल है, हमको उसकी वॉइस बनानी है, लोकल वोकल के नाम से इसको हम लोग चलाएंगे, क्योंकि विदर्भ के लेवल पे पूरा इस प्रकार का एक आयोजन नहीं हुआ है। हम विदर्भ के लेवल पे इस प्रकार का आयोजन चाहते हैं कि सभी लोग इस डिस्कशन में शामिल हो और ये प्रयोग हमारा चलता रहे। और आप आज एक प्रायोगिक तौर पे हमारा पहला ही प्रयास है इतना बड़ा लेवल पे जाने का, आप सबने इसका सहयोग दिया और आगे भी आप हमारे इस पैनल में सब लोग शामिल रहेंगे, यही आशा करते हैं। इमरान भाई।
जी हाँ, बिल्कुल सही कहा चंदू जी। जिस तरह से विदर्भ को जोड़ने की एक संकल्पना के साथ चंदू जी आगे आए थे और BCN और चंदू जी की जो संकल्पना थी, हमने आज मतलब उसके एक अंतिम चरण में पहुंच चुके हैं कि वो एक प्रॉपर तरीके से हम जुड़ चुके हैं सबसे। और आज का जो पैनल डिस्कशन था काफी बेहतरीन रहा और आगे भी ये डिस्कशन हमेशा चलता रहेगा।
चलो,
बिल्कुल, जो से जो जलाया करो, प्यार की गंगा बहाया करो। और इसके साथ शुभरात्रि, शब्बा खैर।
धन्यवाद, सबका धन्यवाद।
जी सर।